नमस्ते, नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके प्यारे से परिवार Rojgar with Ankit Defence में। और आप लोग एकदम बढ़िया होंगे, बढ़िया तरीके से पढ़ाई चल रही होगी, एग्जाम अब बिल्कुल भी दूर नहीं है। तो आइए मॉक टेस्ट का जो सिलसिला है उसको शुरू करते हैं। आ जाओ, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ रहा है बेटा, क्वेश्चन पढ़ना है और आंसर आप लोगों को देना है। तो पहले प्रश्न में आप लोगों को पूछना है, निम्न में से कौन से नाइट्रोजनी उर्वरक हैं। आपको पहले ऑप्शन दिए हुए हैं, देख लीजिएगा। कैल्शियम साइनोमाइड दिया हुआ है, एक सेकेंड रुक जाएँगे, हाँ भाई, कैल्शियम साइनोमाइड है, यूरिया है, अस्थि राख है, अमोनियम सल्फेट दिया हुआ है। जल्दी से बता दो यहाँ पर नाइट्रोजनी उर्वरक कौन है। Which of the following are nitrogenous fertiliser? Calcium cyanamide, urea, bone ash या अमोनियम सल्फेट। जल्दी से आंसर करेंगे, ए, बी, सी या फिर डी, क्या होगा सही? तो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं बच्चे, बी बिल्कुल सही बात है। आ, कैल्शियम साइनोमाइड भी नाइट्रोजन उर्वरक है बेटा, यूरिया भी होता है, अमोनियम सल्फेट भी है, सिर्फ अस्थि राख नहीं है। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लिया जाए। सभी जीवों के द्वारा दर्शाया जाने वाला सबसे विशिष्ट लक्षण बताओ क्या है। The most characteristic feature show by all living organism is. जितने भी इस पृथ्वी पर सजीव हैं उनका एक स्पेसिफिक कैरेक्टर क्या है आपको बताना है। वो सभी उत्सर्जन करते हैं, सभी स्वपोषण करते हैं, सभी परपोषण करते हैं या सभी कोशिकीय संगठन है सभी के अंदर। मतलब बता दो जल्दी से क्या होगा सही। एक्सक्रीशन होगा या इमिजन्स, ऑटो, ऑटोफैगी है, पेरेंटिंग का मतलब क्या होगा, हेट्रोट्रोफ। ठीक है, हेट्रोट्रोफ है बेटा, या फिर सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन होता है उनके अंदर। जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही आंसर। तो बेटा यहाँ पर जो आंसर है वो होगा डी। याद रखना जो भी सजीव है उसके शरीर के अंदर आपको कोशिकीय संगठन जरूर मिलेगा, यानी उसका शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना होगा, चाहे वो एक कोशिका का हो चाहे वो बहुत सारी कोशिका का हो। तो सजीव वही है जिसके अंदर आप लोगों को सेल मिले जो सेल से मिलकर बने होते हैं, और जिनके अंदर सेल है वो सभी ये काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर डी आंसर बिल्कुल सही हो जाता है बेटा। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं, collar cells are found. Collar कोशिकाएं किसमें होती हैं? स्पंजों में, हाइड्रा में, सैंड कृमि में या तारा मछली में। In sponges, in hydra, in sandworm या इन स्टारफिश। जल्दी से बताएंगे कॉलर कोशिकाएं किसमें होती हैं। ठीक है, हाँ जी, तो कॉलर कोशिकाएं जो होती हैं बेटा वो स्पंजों में पाई जाती हैं। जो स्पंज है, कल बताए भी थे, एक तरीके के जंतु होते हैं, पोरीफेरा वर्ग में आते हैं, तो स्पंजों के अंदर होती हैं कॉलर सेल। अच्छा, हाइड्रा में होती है बेटा निमिटोसाइड, निमिटोसाइट सेल होती है।
शिकार को पकड़ने के लिए, ठीक है। ये इसमें कौन सी होती है? निमिटोसाइट होती है। स्टार फिश में बेटा दिमाग नहीं होता है, याद रखना, ठीक है, दिमाग नहीं होता स्टार फिश के अंदर। और स्टार फिश को इकाइनोडर्माटा में रखा गया है, इकाइनोडर्माटा। कभी इसका फाइलम पूछे तो आप लोग बताओगे, इकाइनोडर्माटा में आती है स्टार फिश जो होता है। सैंडवॉर्म वही है जो रेत में रहने वाले कीड़े हैं। आ जाओ अब देखो नेक्स्ट, ऑक्टियोप्टेरिक्स क्या है बेटा? या ऑक्टियोप्टेरिक्स है विलुप्त पक्षी, विलुप्त स्तनधारी, तारामीन या समुद्री मछली। Archaeopteryx is extinct bird, extinct mammal, तारामीन या फिर मेराइन फिश। जल्दी से बताएंगे ऑक्टियोप्टेरिक्स क्या है बेटा। हाँ जी बहुत बढ़िया, कई बच्चे ए के साथ जा रहे हैं, कई बच्चे यहाँ पर बी के साथ, कई बच्चे डी के साथ जा रहे हैं। तो बेटा ऑक्टियोप्टेरिक्स जो होती है ये एक तरीके की विलुप्त पक्षी है बेटा, ये विलुप्त पक्षी है। और किस किस के बीच की कड़ी है ये ऑक्टियोप्टेरिक्स जो होती है, मैंने आपको बताया था एक चैन है, ये एक कड़ी है बेटा, किस किस के बीच की? सरीसृप और पक्षी के बीच की, सरीसृप व पक्षी के बीच की कड़ी है ये बेटा, के बीच की कड़ी। एग्जाम में करा, मैंने आपको मैराथन में भी ये क्वेश्चन कराया था। ये ऑर्कियोप्टेरिक्स जो थे ना एक तरीके के पक्षी थे, इनके पास चोंच होती थी बेटा, और चोंच में दांत भी होते थे, और पूंछ होती थी लंबी, जैसे कि सांप वगैरह की पूंछ होती है। तो चोंच के साथ दांत भी थे और दांत जैसे सांप के अंदर होते हैं, सांप के मुंह में, इसीलिए ये सरीसृप और पक्षी के बीच की कड़ी है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छर द्वारा नहीं फैलता है, बताओ मच्छर द्वारा क्या नहीं फैलता है? Not spread by mosquito, malaria, dengue, हैजा, फाइलेरिया। मच्छर के द्वारा क्या नहीं फैलता है बता दो, ठीक है। <clears throat> ऑलमोस्ट सेम है बेटा, ऑलमोस्ट सेम है सिलेबस, जल्दी से बताओ, कुछ चीजें हैं जो ऊपर नीचे होती रहती है बट ऑलमोस्ट सेम है बायोलॉजी का और केमिस्ट्री का सिलेबस। आओ, मच्छर द्वारा नहीं फैलता है तो बताओ मलेरिया, डेंगू, हैजा या फाइलेरिया। तो जो बच्चे हैजा आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, क्योंकि हैजा नॉर्मली मक्खी फैलाती है, मच्छर नहीं। तो मलेरिया, डेंगू, फाइलेरिया ये आपके मच्छर फैलाते हैं। मलेरिया वाले मच्छर का नाम सभी को पता है, एनोफिल्स है बेटा, एनाफिल्स। और डेंगू वाले मच्छर का नाम भी सभी को पता है, एडीज इजिप्टी होता है, एडीज इजिप्टी, ठीक है। ये थोड़े से पॉपुलर से मच्छर के नाम जो आप लोगों को याद रखने हैं। फाइलेरिसिस भी मच्छर के कारण होता है, क्यूलेक्स मच्छर होता है उसके कारण। आ जाओ, निम्न में से कौन जरायुजी जंतु है? Which of the following is a viviparous animal? जरायुज जंतु कौन है? जो जरायुज कौन होते हैं बेटा? जो बच्चों को जन्म देते हैं, जो बच्चों को जन्म देते हैं बेटा, अंडे नहीं देते, बच्चों को जन्म देते हैं, चाइल्ड प्रोड्यूस करते हैं, चाइल्ड, एग नहीं देते। तो बताओ कौन है जो बच्चों को जन्म देता है? शार्क, मेंढक, फुफ्फुस मीन या अस्थि मीन? आंसर करो, शार्क, फ्रोग, लंगफिश या बोन फिश। ए आंसर बोल रहे हैं, बहुत बढ़िया।
ह्यूमन तो ऑप्शन में नहीं है बेटा, शार्क यहाँ पे सही होगा। अब शार्क जो है ये बच्चों को जन्म देती है, इसीलिए इसको मैमल्स की कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है, याद रखना, ठीक। आगे देखो, लंग फिश जो होती है ये मछली है, मछली वर्ग में आती है। बोन फिश भी मछली वर्ग में है। ये जो फ्रॉग होता है ये आप लोगों का एम्फीबियन में आता है, एम्फीबियन। तो ये क्या होता है, ये देता है बेटा अंडे। तो शार्क एक है जो अंडे देती है, और मैमल्स की जो स्पेशलिटी होती है वो भी क्या करते हैं, वो भी चाइल्ड प्रोड्यूस ही करते हैं, यानी कि जो मैमल है स्तनधारी वो भी बच्चों को ही जन्म देते हैं। तो ये शार्क मैमल्स की तरह बच्चों को जन्म देती है बेटा। तो सही आंसर यहाँ पे शार्क होगा, शार्क, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट, केंद्रीय आरबीसी उपस्थित होती है, nuclear RBC is present in. RBC में केंद्रक किसके अंदर होता है ये पूछ रहा है। ऊंट में, मानव में, खरगोश में, हाथी में। Camel in humans, rabbit in elephant. जल्दी से आंसर करेंगे, ठीक है। हाँ बताओ जल्दी। अच्छा 49, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, 49 अटेम्प्ट कर कर आए हो, बहुत बढ़िया। आ जाओ अब इधर देखो। तो बेटा केंद्रकीय आरबीसी जो होती है ये ऊंट में होती है, और ऊंट के साथ साथ यहाँ पर एक और लिख लेना लामा। तो मैंने ये भी आपको बताया था ऊंट और लामा जो होते हैं इनके अंदर जो आरबीसी है उसमें केंद्रक होता है इस तरीके से, तो याद रखना। जबकि ह्यूमन, एलिफेंट इन सब के अंदर जो आरबीसी है इनमें केंद्रक नहीं होता है, ठीक है। आ जाओ अगला है, भारतीय भ्रूण विज्ञान के पिता कहलाते हैं। The father of Indian embryology is, भारतीय भ्रूण विज्ञान के पिता किसको कहते हैं? एम्ब्रियोलॉजी, जिसमें एम्ब्रियो का अध्ययन करते हैं, भ्रूण का अध्ययन करते हैं। एक जब जाइगोट होता है, जाइगोट जब भ्रूण में कन्वर्ट हो जाता है तो उसका जो अध्ययन किया जाता है, जल्दी बताएंगे। P Maheshwari, S R Kashyap, Theophrastus या आर मिश्रा। तो बेटा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ए, पी माहेश्वरी को बोला जाता है भारतीय भ्रूण विज्ञान के पिता। अच्छा एस आर कश्यप क्या है? ये भारतीय ब्रायोफाइटा या ब्रायोलॉजी के पिता हैं, भारतीय ब्रायोलॉजी, भारतीय ब्रायोलॉजी के पिता हैं बेटा, ठीक है। तो ये भी याद रखना, आपको पूछ लेगा, आपको पूछ ले आर मिश्रा तो भारतीय पारिस्थितिकी के पिता है, या फा-, इंडियन फादर ऑफ इकोलॉजी, लिख लेना इस बात को भी, इंडियन फादर ऑफ इकोलॉजी पढ़ाया हुआ है, इंडियन फादर ऑफ इकोलॉजी, भारतीय पारिस्थितिकी के पिता है बेटा ये। और थियोफ्रस्टस आपको पता है वनस्पति विज्ञान के पिता हैं, वनस्पति विज्ञान के पिता हैं कौन? थियोफ्रस्टस, ठीक है। चलो आओ <clears throat> आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक वास्तविक फल नहीं है? जल्दी बताओ वास्तविक फल कौन सा नहीं है। Which one of the following is not a true fruit. सबसे पहले तो ये सुन लो कि ट्रू फ्रूट्स क्या होते हैं बेटा। फल दो तरीके के होते हैं, ठीक है। एक तो होते हैं सत्य फल, सत्य फल, और एक होते हैं बेटा झूठे फल या जिसको आप लोग असत्य फल भी बोलते हो, ठीक है।
अब देखो जो सत्य फल होता है ना, ये ओवरी से बनता है बेटा, ये अंडाशय रूपांतरण से बनता है, अंडाशय के रूपांतरण से बनता है, ठीक है। अंडाशय के रूपांतरण से जो फल बनते हैं वो होते हैं सत्य फल, जैसे आम हो गया, अनानास हो गया, ठीक है, ये सब क्या होते हैं आप लोगों के, केला हो गया, ये सत्य फल होते हैं। जबकि असत्य फल जो होते हैं ये अंडाशय के साथ, ठीक है, अंडाशय के साथ अन्य भागों के रूपांतरण से बनते हैं, अन्य भागों के रूपांतरण से बनते हैं, ठीक है, भागों के रूपांतरण से बनते हैं, इस बात को भी याद रखेंगे, ठीक है। तो सीधी सीधी बात है, आपको एग्जाम में पूछ लेगा कि जो अंडाशय मॉडिफिकेशन से, अंडाशय में रूपांतरण होने से जो फल बनते हैं वो होते हैं सत्य फल। अंडाशय के साथ साथ दूसरे फूल के पार्ट, जैसे फूल के बहुत सारे पार्ट होते हैं, कैलेक्स, कोरोला, इन सबको मिलाकर भी जो फ्रूट बनते हैं वो होते हैं आप लोगों के असत्य फल। तो फिलहाल यहाँ पर जो असत्य फल है वो है आपका एप्पल। सेब यहाँ पर असत्य फल है बेटा, आपको पूछ रहा है क्या कि भैया सत्य फल कौन सा नहीं है, तो सेब नहीं है, याद रखना। जबकि खजूर, आलू, आलू बुखारा, अंगूर, ये सब सत्य फल होते हैं। चलो आ जाओ नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वसा के लिए श्वसन गुणांक आरक्यू जो होता है, रेस्पिरेटरी क्विटेंट बोलते हैं इसको, ये क्या होता है? तो respiratory quotient of for fat is, तो बेटा वसा के लिए जो रेस्पिरेटरी क्विटेंट होता है वो एक से कम होता है, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। तो सीधा सीधा आंसर आपको पूछेगा कि रस, जो वसा होती है या प्रोटीन होती है बेटा, इनके लिए जो आप लोगों का वसा का रेस्पिरेटरी गुणांक या फिर प्रोटीन का पूछ ले तो आप लोग बता दोगे लेस देन वन, ठीक है, एक से कम, ठीक है, एक से क्या होगा बेटा, कम होता है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। मानव के आमाशय में एक्स अम्ल उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है, वह एक्स अम्ल कौन सा है बताओ जल्दी। एसिटिक अम्ल है, मेथेनोइक अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है या सिट्रिक अम्ल है? X acid is produced in the human stomach which help in digestion of food, which is that X acid. X क्या है? बहुत बढ़िया, HCl है, बहुत बेहतरीन बेटा, बिल्कुल सी आंसर बच्चे कर रहे हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। आ जाओ नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एस टी एच जिसको सोमैटोट्रोफिक हार्मोन भी बोलते हैं, किस दूसरे नाम से जाना जाता है बताओ? T S H, L T H, A D H या G H? By what other name is S T H, somatotrophic hormone is known? Somatotrophic hormone को और किस नाम से जानते हैं बताओ जल्दी से। हाँ जी, बहुत बढ़िया, जी एच जो बच्चे आंसर कर रहे हैं बिल्कुल बढ़िया। तो बेटा सोमैटोट्रोफिक हार्मोन को ही ग्रोथ हार्मोन भी बोलते हैं, जो आपके अंदर ग्रोथ करता है, वृद्धि करता है। तो सोमैटोट्रोफिक हार्मोन मैंने आपको बताया भी था, यही होता है ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। ये क्या होता है? थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक, इसको बोलते हैं थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन।
थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो थायराइड ग्रंथि निकालती है आप लोगों की, ठीक है। ये होता है बेटा एंटी डायूरेटिक हार्मोन। इसको क्या बोलते हैं? Anti di anti diuretic hormone. एक बार पढ़ लेना, सारे हार्मोन करा रखे हैं मैंने आप लोगों को, जिसको दिक्कत आ रही है इस क्वेश्चन में, ठीक है। ये आप लोगों का ल्यूटिनाइजिंग हो जाता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो ये सारे हार्मोन याद कर लेना एक बार फिर से। आ जाओ नेक्स्ट, वह हार्मोन जो दूध के स्त्रवण को उत्तेजित करता है। दूध बनने के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है? The hormone which stimulate the secretion of milk, prolactin, luteinizing hormone, estrogen या टेस्टोस्टेरोन। जल्दी बताओ कौन सा होगा। हाँ जी, तो बिल्कुल बहुत बढ़िया, प्रोलैक्टिन यहाँ पे सही होगा। लैक्टिन वर्ड देखते ही पहचान लेना कि दूध की बात हो रही है, तो दूध बनाने का काम कौन करता है? प्रोलैक्टिन। एस्ट्रोजन महिला में द्वितीयक लैंगिक लक्षण लेकर आता है, महिला में सेक्सुअल कैरेक्टर लेकर आ रहा है, ठीक है, सेक्सुअल कैरेक्टर। टेस्टोस्टेरोन पुरुषों में सेक्सुअल कैरेक्टर, ठीक है, पुरुषों में सेक्सुअल कैरेक्टर लेकर आता है, शुक्राणु वगैरह बनाता है। और ल्यूटिनाइजिंग जो होता है ये महिलाओं में जो महामारी चक्र होता है, महामारी चक्र, उसको क्या करता है? नियंत्रित करता है। मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होती है, महामारी चक्र, उसको नियंत्रित करता है। तो प्रोलैक्टिन सही आंसर होगा। आ जाओ, किसी भौगोलिक क्षेत्र की जैव विविधता प्रदर्शित करती है, biodiversity of a geographical area represent. जो बायोडाइवर्सिटी है किसी भौगोलिक क्षेत्र की, वो क्या बताती है? क्षेत्र में पाई जाने वाली संकटग्रस्त प्रजातियां, क्षेत्र में निवास करने वाले जीवों की विविधता, क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रभावी जातियों में उपस्थित आनुवांशिक विविधता, या क्षेत्र की स्थानीय जातियां। जल्दी बताओ क्या होगा सही। <clears throat> सी आंसर बच्चे बोल रहे हैं, बहुत बेहतरीन, बहुत बढ़िया। क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रभावी जातियों में उपस्थित आनुवांशिक विविधताएं, यानी वेरिएशन क्या क्या होती हैं, कौन जीव कितने रूप अलग, एक जीव से दूसरे जीव से कैसे डिफरेंट है जीव। तो बिल्कुल सी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, यानी कि genetic diversity present in a dominant species found in an area. आ जाओ नेक्स्ट, हरे पादप जो सूर्य के प्रकाश में भोजन बनाते हैं वे क्या कहलाते हैं? जल्दी से आंसर करो, ला, लास्ट क्वेश्चन है बेटा। हरे पादप जो सूर्य के प्रकाश में भोजन बनाते हैं वो क्या कहलाते हैं? What are the green plant which make food in sunlight called? प्राथमिक उपभोक्ता बोलोगे, उत्पादक बोलोगे, अपघटक बोलोगे या द्वितीयक उपभोक्ता? प्राइमरी कंज्यूमर, डिकम्पोजर, प्रोड्यूसर या सेकेंडरी कंज्यूमर। तो बिल्कुल जो सूर्य के प्रकाश से अपना खाना बनाते हैं वो होते हैं उत्पादक, वो होते हैं प्रोड्यूसर, ठीक है। जो शाकाहारी होते हैं, जो किसको खाते हैं बेटा? पेड़ पौधों को खाते हैं, वो होते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। और जो जीवाणु होते हैं वो होते हैं अपघटक, ठीक है। और जो मांसाहारी होते हैं वो होते हैं आप लोगों के सेकेंडरी कंज्यूमर या फिर द्वितीयक उपभोक्ता। तो ये थे बढ़िया से 25 क्वेश्चंस, कितने आप लोगों ने अटेम्प्ट करे, आप अपना स्कोर जरूर लिख दीजिएगा। बने रहिएगा, अब सर आपके सामने आ रहे हैं आपको दूसरे कुछ मॉक के क्वेश्चंस कराने के लिए, ठीक है बच्चों, तो बने रहिएगा।
साथियों, मैं अजीत स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे परिवार Rojgar with Ankit Defence पर। कैसे हैं आप सब लोग? तो जल्दी से आ जाइए, मैं आप लोगों को जीके जीएस के 10 प्रश्न कराऊंगा। आज का लेवल थोड़ा सा टफ है, आप लोग कह रहे थे लेवल बढ़ाइए लेवल बढ़ाइए, आज का लेवल मैंने थोड़ा सा अप रखा है। देखते हैं आप लोग कितने अच्छे से क्वेश्चंस कर पाते हैं। आरती शाह पहली भारतीय महिला थी एक ओलंपिक पदक जीतने के लिए, किसके लिए जानी जाती हैं? जल्दी जल्दी से बताइए। अंग्रेजी चैनल तैरने के लिए, पहली भारतीय उच्च महिला न्यायाधीश के लिए या पुलिस सेवा के लिए? जल्दी से बता देंगे इसका क्या आंसर होगा। कौन कौन साथी बताएंगे? आरती शाह के बारे में अगर मैं चर्चा करूं तो आप लोग भली भांति जानते होंगे कि सर ये अंग्रेजी चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला थी। अगर प्रथम पुरुष पूछ लिया जाएगा, प्रथम पुरुष अगर पूछा जाएगा तो आप क्या कहेंगे सर? प्रथम पुरुष थे मिहिर सेन। कौन थे? Mihir Sen. Mihir Sen was the first male जिन्होंने इंग्लिश चैनल को पार करके, मतलब तैर के पार किया था। अगर पहली उच्च महिला न्यायाधीश पूछा जाए तब आप क्या कहेंगे? पहले उच्च न्यायालय की महिला मुख्य न्यायाधीश पूछा जाए तो लीला सेठ। भारतीय आईपीएस अगर पूछा जाए तो किरण बेदी जी, सभी लोग जानते होंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक विशेष स्थान की जलवायु को प्रभावित करता है? छह कारक होते हैं। कितने कारक होते हैं बेटा? छह कारक होते हैं। कौन कौन से होते हैं? आप कहेंगे सर अक्षांश होता है। कौन सा होता है? अक्षांश होता है। समुद्र से दूरी होती है, समुद्र से दूरी आप लोग कहेंगे क्या बेटा? यहां पर आप लोग कर लेंगे समुद्र से दूरी पढ़ लेंगे, दबाव पढ़ लेंगे, क्या पढ़ लेंगे? दबाव पढ़ लेंगे, ठीक है। हवाएं या पवनें पढ़ेंगे, ठीक है, हवाएं या पवनें पढ़ेंगे बेटा। ऊंचाई पढ़ लेंगे, क्या पढ़ेंगे? ऊंचाई पढ़ लेंगे। एक दो तीन चार पांच और एक और रह गया है सागरीय, या हम कह सकते हैं बेटा इसको महासागरीय धाराएं। क्या कहेंगे? महासागरीय धाराएं, ठीक है, महासागरीय धाराएं। तो आप लोग कहेंगे भैया इसमें देशांतर तो कहीं आया ही नहीं, तो ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये भी, ये भी। तो इसका मतलब क्या होगा? एक दो तीन पाँच, एक दो तीन पाँच, ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस वायुमंडलीय परत में आयन होते हैं और वायरलेस संचार में मदद करते हैं? हम लोगों ने पढ़ा है कि दूर स, दूर संचार जितने भी उपग्रह लॉन्च किए जाते हैं वो सब कहाँ पर? समताप मंडल में छोड़े जाते हैं। कहाँ पर छोड़े जाते हैं जल्दी से बताओ। एक ट्रिक हम लोगों ने पढ़ी है कि भैया क्षोभ, वर्षा आंधी लाए क्षोभ मंडल, समताप उड़ाए वायुयान।
सिग्नल मिलाए आयन मंडल, हा ही करे बाह्य मंडल, ये हमने पढ़ा था। तो आप क्या कहेंगे भैया? ताप मंडल में। कहां पर? ताप मंडल में। ठीक है, कहां पर? ताप मंडल। उम्मीद है आप लोग जरूर लिखेंगे। मौसम से संबंधित घटनाएं किसमें घटती हैं? मौसमी घटनाएं कहां पर घटती हैं? तो आप कह देंगे सर मौसमी घटनाएं घटती हैं क्षोभ मंडल में। कहां पर? क्षोभ क्षोभ मंडल। ठीक है बेटा, तो ये सारी चीजें आप लोग यहां पर पढ़ेंगे। उम्मीद है आप लोग इसको लिख रहे होंगे, आंसर आपने कर दिया होगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न यहां पर है, इसका क्या आंसर होगा? तो हम लोग बात करेंगे विश्व प्रसिद्ध हैरी पॉटर श्रृंखला के लेखक कौन हैं? सलमान रुश्दी ने क्या लिखा है? तो आप क्या कहेंगे, सलमान रुश्दी साहब ने क्या लिखा है? The golden house. क्या लिखा है? तो आप कह देंगे sir the golden golden house किसने लिखा है? तो सलमान रुश्दी साहब ने। इन्होंने क्या लिखा है? लज्जा। क्या लिखा है? लज्जा। तो आप कहेंगे जेके राउलिंग, जेके राउलिंग। अच्छा, इनके द्वारा अगर एक पुस्तक पूछा जाए the God of small thing, the God of small thing किसके द्वारा लिखी गई है? तो आप लोग बताइएगा जल्दी से, सिंपल सी चीजें हैं, ठीक है, जल्दी जल्दी से आप लोग बताएंगे। नेक्स्ट है भैया फतेहपुर सीकरी को, फतेहपुर सीकरी को द्वारा मुगल साम्राज्य की राजधानी बनाया गया था। मुगल वंश में हम लोगों ने पढ़ा था, मुगल वंश में हमने पढ़ा था कि भी अकबर के द्वारा, अकबर के द्वारा आगरा, फतेहपुर सीकरी और लाहौर को अपनी राजधानी बनाया गया था। क्या? तो यही चीज आप लोगों ने बता देनी है, यही चीज आप लोगों ने बतानी है। अगला है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहते हैं, भारत का नेपोलियन कहा जाता है, नेपोलियन, ठीक है। हरिसेन था और हरिसेन की रचना है प्रयाग प्रशस्ति। क्या है? प्रयाग प्रशस्ति। तो आप कहेंगे भैया प्रयाग प्रशस्ति किसने लिखा है? तो हरिसेन ने लिखा है। बाणभट्ट किसके दरबार में थे? तो आप क्या कहेंगे भैया हर्षवर्धन के दरबार में थे क्या? चलिए नेक्स्ट है, किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में जानकारी दी गई है? तो ऋग्वेद में, और यही सबसे पुराना वेद भी है। इस पे हम लोगों ने बहुत डिटेल में चर्चा की है, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, दस मंडल हैं, ये हमने बहुत डिटेल में पढ़ लिया है। नेक्स्ट है कि प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब बनाया गया था। देखिए प्लासी का युद्ध होता है भैया सत्रह सौ सत्तावन में, और इसमें रॉबर्ट क्लाइव ने किसको पराजित किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित कर दिया था। किसको पराजित किया था? सिराजुद्दौला को। तो आप लोग ये सारी चीजों के बारे में बताएंगे। सिराजुद्दौला को हरा दिया था, ठीक है। रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला को हराया था और इसके बाद मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया था। किसको? मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया था। मीर जाफर के बाद कौन बना था? मीर कासिम बना था। अगला है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने जीतल नामक तांबे के सिक्के चलाए थे? देखिए दो सिक्के चलाए गए थे, एक तो चांदी का सिक्का था, चांदी का जिसे टंका कहते थे, और एक बेटा तांबे का था क्या? जीतल। क्या बनाया था? जीतल। और जीतल किसका बना था? तांबे का बना हुआ था। इसे किसने चलाया था? इल्तुतमिश ने। और इसने ही चालीसा दल की स्थापना की थी। किसकी? चालीसा दल की स्थापना कर दी। कि सर चालीसा दल किसने बनाया था? तो इसी ने बनाया था। समझ गए आप लोग? चलिए अगला प्रश्न है, जैन धर्म का पहले तीर्थंकर कौन थे? तो अरिष्टनेमी साहब थे, पार्श्वनाथ थे, अजितनाथ थे, ऋषभनाथ थे, कौन थे? अरिष्टनेमी बाईसवें थे। कौन थे? बाईसवें थे। पार्श्वनाथ तेईसवें थे। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है बेटा। और अजितनाथ सेकंड थे। कौन थे? अजितनाथ सेकंड थे। ऋषभदेव ये बेटा प्रथम थे और यही संस्थापक थे। इन्हें आदिनाथ भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आदिनाथ भी कहा जाता है। ठीक है बेटा, I hope आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे। अभी आपकी दूसरी क्लास स्टार्ट होने वाली है, समझ रहे हैं आप लोग ये सारी चीजें? हाँ जी, चलिए अब आपकी मैथ और रीजनिंग की क्लास होगी। सर आ गए हैं आपके लिए। चलिए बेटा शेयर जरूर कर देना सभी लोग, है ना, शेयर जरूर कर देना। आ गए अब आपके लिए रीजनिंग और मैथ की क्लास कर रहे हैं, तो आप जल्दी से सभी लोग सेशन को एक बार शेयर कर दो, और जो लाइक नहीं कर पाए लाइक करो, और चैनल पे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब आपकी मेहनत ही है जो आपको एक आपका मुकाम हासिल करने में आपकी सहायता करेगी।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है जिंदाबाद जबरदस्त होंगे और अपनी तैयारी को बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आपका जो मॉक टेस्ट है इसे आगे कंटिन्यू करेंगे। आज आज राहुल सर की गैर मौजूदगी में जो मैथ और रीजनिंग है उसे मैं यहाँ पर कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। तो पहले सवाल का आंसर देखते हैं क्या होगा। इनमें से कौन सी संख्या 9 और 11 से विभाज्य है, यानी कि 9 और 11 दोनों का मल्टीपल है। कैसे करेंगे जी? तो आप सभी लोगों को पता है कि आपका 9 का आपका डिविजिबल रूल क्या कहता है कि टोटल का क्या होना चाहिए, टोटल 3 से डिवाइड होना चाहिए, 9 का डिविजिबल रूल कहता है। तो आप देखोगे यहां पर कि एक और आठ नौ और नौ, ये तो हो जाएगा तीन से डिवाइड, ठीक है। आप इसमें देखेंगे वन ज़ीरो एट, तो ये कितना बना? आठ एक नौ और एक दस, तो ये आंसर नहीं हो सकता। सात और आठ पंद्रह और एक सोलह, यानी कि ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब इन दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है, इन दोनों में से कोई एक होगा। ग्यारह का डिविजिबल रूल क्या कहता है जी? ग्यारह का डिविजिबल रूल कहता है कि आपके एक एक अंक छोड़ के क्या होंगे, टोटल बराबर होता है। तो आप देखोगे कि एक और ज़ीरो, एक और नौ दस, और यहाँ पर क्या है, तो ये भी आंसर नहीं होगा, डी नहीं होगा, सी नहीं होगा, बी नहीं, बचा क्या? ऑप्शन ए। कैसे किया हमने? तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं दस हजार अठानवे, ठीक है। तो आप देखेंगे कि इनका क्या है, इनका जो आपका एक अंक छोड़ के टोटल है एक और जीरो, एक और आठ नौ, और ये टोटल कितना हो रहा है नौ, यानी कि ये क्या है ग्यारह से डिविजिबल है आपका, और तीन से डिविजिबल के लिए क्या करना था, एक और नौ दस और आठ अठारह, अठारह को जब हम और तोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा एक और आठ यानी कि नौ, और नौ तीन से डिवाइड होता है यानी कि नौ क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला सवाल देखेंगे आप सभी, अगला सवाल देखेंगे, अगला क्वेश्चन है आपका सिंप्लीफिकेशन का। सिंप्लीफिकेशन का सवाल है जी, कैसे करेंगे? तो आप सभी लोग जानते हैं सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन में क्या होता है कि सबसे पहले हम यहाँ पर बोर्ड मास का नियम चलता है। कौन सा? बोर्ड मास का नियम। तो सबसे पहले बोर्ड मास में जो बी है इसका मतलब क्या है कि ब्रैकेट, तो सबसे पहले सॉल्व होगा ब्रैकेट सबसे अंदर वाला, जो सबसे अंदर ब्रैकेट होगा उसे हम सबसे पहले सॉल्व करेंगे। तो आप देखोगे यहाँ पर कि जो एक बट्टे चार माइनस एक बट्टे पांच है, इसे जब मैं यहाँ पर सॉल्व करूंगा तो क्या आ जाएगा, हम यहाँ पर इसका एलसीएम ले लेंगे बीस, और जब चार का बीस में भाग देंगे कितनी बार, पांच बार, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा पांच माइनस पांच का देंगे चार बार, यानी कि एक बट्टे बीस। क्या वैल्यू आ गई, ये जो इतना पोर्शन आपको दिया गया है इसकी वैल्यू क्या है, एक बट्टे बीस है, ठीक है। चलिए अब इसे मैं इरेज कर दूं थोड़ी देर के लिए, चलिए इसे साइड कर देते हैं, एक बट्टे बीस। अब आप देखोगे कि जो ये लिखा है चार एकम चार और एक पांच बट्टे चार, तो ये क्या है पांच बट्टे चार माइनस एक बट्टे बीस। इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बीस, चार का जब बीस में भाग देंगे तो कितनी बार पांच बार, पांच का गुणा पांच में करेंगे तो पच्चीस माइनस एक, यानी कि अब ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी चौबीस बट्टे बीस आ गई। आ गई या नहीं आ गई बताएंगे, चौबीस बट्टे बीस आ गई। इसे हम यहाँ पर चार के पहाड़े से काट सकते हैं जी बिल्कुल, ये छह बार और ये पांच बार, यानी कि जो इतना सवाल था हमारा यहां तक का, यहां तक के पूरे सवाल की वैल्यू कितनी आ चुकी है छह बट्टे पांच आ चुकी है। इस छह बट्टे पांच का अब ये वाला ब्रैकेट ओपन होगा तो मैं गुणा कर दूंगा, तो यहां पर छह बट्टे पांच का जब एक बट्टे दो में गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आपका, ये आपका हो जाएगा, ये इससे कट जाएगा तीन बार तीन बट्टे पांच, क्या आ जाएगा तीन बट्टे पांच, यानी कि यहां तक के पूरे पोर्शन की वैल्यू हम कितनी निकाल चुके हैं, तीन बट्टे पांच निकाल चुके हैं। अब हमें क्या करना है, कुछ भी नहीं, देखेंगे आप कि पांच चौक बीस और चार चौबीस बट्टे पांच डिवाइड, ठीक है। यहां पर क्या था पांच दूनी दस और एक ब्रैकेट लगा देंगे, पांच दूनी दस और एक ग्यारह, ग्यारह बट्टे पांच माइनस तीन बट्टे पांच, यही आएगा आपका। अब इसे आप सॉल्व कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, आप देखोगे चौबीस बट्टे पांच डिवाइड में आठ बट्टे पांच आएगा। क्या आएगा, आठ बट्टे पांच, ठीक है, एट अपॉन फाइव आपका आ जाएगा यहाँ पर, चौबीस बट्टे पांच डिवाइड में आठ बट्टे पांच, पांच से पांच कट जाएगा, आठ में चौबीस में जब आठ का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा आपका, तीन बार। और यही इस सवाल का क्या है, यही इस सवाल का बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन डी। तो क्लियर आप लोगों को कैसे आया। सबसे पहले सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन में हमें क्या करना होता है कि हम जितना सबसे अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे उसके बाद उसके बाहर वाला, इस तरह से आप बोर्ड मास के नियम को याद रखते हुए इसे कर लेंगे। ठीक है जी, बहुत शानदार। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी छात्र का नौ विषयों में औसत प्राप्तांक अठानवे है, बाद में जांचने पर पाया गया कि एक विषय के अंकों का भूलवश अड़सठ के स्थान पर छियासी कॉपी कर लिया गया था। छात्र प्राप्त प्राप्त अंकों की सही औसत क्या होगी बताएं। बहुत अच्छी, क्या है, the average score of a student in nine subjects is 98। On later verification it was found that the marks on one subject were copied as 86 instead of 68 by mistake. The correct average of the marks obtained by the student is. कितने यहाँ पर मार्क्स ज्यादा लिख गए हैं आप लोगों के? भैया आपका दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन हो गया, आपको बहुत बहुत बधाई यहाँ पर, ठीक है, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य के लिए, ठीक है। अपने मम्मी पापा की सेवा करना, समाज की यहाँ पर सेवा अच्छे से करना। अब आप कॉपी पेस्ट नहीं करेंगे, अब आप इसे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है जी, अड़सठ लिखना था, लिख क्या गया है, छियासी लिख गया है। अड़सठ लिखना था, छियासी लिख गया है। कितने का अंतर आया, अठारह का अंतर आया। कितने का अंतर आया, अठारह का अंतर आया। कितने लोगों में, नौ लोगों में। तो क्या कर देंगे, अठारह बट्टे नौ यानी कि दो। तो जो दो औसत है ये सब में कम हो जाएगा। सब टोटल औसत कितना था आपका, 98। तो 98 में जब हम यहां पर दो माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका, 96। ओरिजिनल वाला आपका यहां पर आ जाएगा औसत, क्या हो जाएगा, 96। कैसे आया जी, तो अड़सठ होना चाहिए था, छियासी लिख गया। अंतर कितने का आया, अठारह का। अठारह का अंतर आया आप लोगों का। अब अठारह को जब नौ लोगों में बराबर भागों में जब एक्स्ट्रा थे तो बराबर भागों में गए होंगे, तो दो दो एक्स्ट्रा चले गए। अठानवे में से दो घटा दिए, क्या आ गया आपका यहाँ पर, छियानवे आ गया। ठीक है जी, कोई समस्या प्यारे दोस्तों को किसी को? बढ़िया है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे और बताएंगे क्या होगा। अनुपात, यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पांच है। देखिए आप लोग इतने दिनों से बहुत अच्छे से यहां पर बिल्कुल बेसिक बिल्कुल कॉन्सेप्ट समझते हुए आ रहे हैं। अब आपका क्या है, फाइनल टच देने का टाइम है। तो हम यहां पर कॉन्सेप्ट से ज्यादा सवाल को जल्दी और बिल्कुल एक्यूरेट कैसे किया जा सकता है उन चीजों को सीखेंगे। ठीक है, तो आप देखोगे कि यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पांच, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात सात, सी अनुपात डी बराबर नौ अनुपात चौदह, तो बताएंगे ए बी सी डी कितना होगा। ठीक है, तो आप यहां पर देखोगे कि ए अनुपात बी बराबर कितना दिया गया है, दो अनुपात पांच। बी अनुपात सी बराबर कितना दिया गया है आपका, तो आप कहेंगे यहां पे देखिए ए अनुपात बी बराबर दिया गया है कितना, ए अनुपात बी, बी अनुपात सी और आपका सी अनुपात डी कितना दिया गया है। तो आप देखोगे यहां पर जो बी है इसमें पहले बी की वैल्यू दी है पांच और बाद में जो बी की वैल्यू दी है वो कितनी दी है, चार। कितनी दी है, चार। यानी कि यहां पर बी की वैल्यू है पांच और यहां पर बी की वैल्यू है चार, यानी कि बी पे वो आंसर आएगा जो कि आपका पांच चौक बीस का क्या होगा, डिविजिबल होगा। किसका, बीस का डिविजिबल होगा आपका, ठीक है। अब आप देखोगे 180 में 20 का भाग जाता है, 180 में जाता है, 180 में जाता है, लेकिन 144 में नहीं जाता, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता, ठीक है। इसके बाद आप देखोगे जो सी की वैल्यू दी गई है, सी की वैल्यू यहां पर सी की वैल्यू दी है सात और यहां पर सी की वैल्यू दी है नौ, यानी कि जो आपका सी वाली जगह पे क्या आना चाहिए, तिरसठ से डिवाइड होने वाली संख्या आनी चाहिए। किससे, तिरसठ से डिवाइड होने वाली। तो आप देखोगे यहां पर 245 है जो कि तिरसठ से नहीं जाएगा। दो ऑप्शन आपके हट चुके हैं, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। बच क्या रहा है आपका, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी बच रहा है। अब आप देखोगे ए और बी का अनुपात कितना होना चाहिए था, दो अनुपात पांच। यहां पर अनुपात कितना दिया है ए और बी में, तो ये अनुपात एक अनुपात पांच दिया है, और ये कितना दिया है, ये अनुपात दो अनुपात पांच दिया है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इस सवाल का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इस सवाल का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। और दूसरे तरीके से कैसे कर सकते थे इसे, और दूसरे तरीके से आप कैसे कर सकते थे, तो आपको यह देखना था कि जो सी है आपका, जो सी है ये आपका यहां पर वैल्यू है सात, यहां पे नौ, यानी कि तिरसठ से भाग जाएगा, तो ये 245 कट गया, ये तो हो ही नहीं सकता। अब आपको देखना था कि ए और बी में जो अनुपात बनना चाहिए वो दो और पांच का बनना चाहिए, यहां पर नहीं बन रहा, यहां पर नहीं बन रहा, क्या बचा, ऑप्शन बी बचा। यही इस सवाल का क्या हो जाएगा, राइट आंसर यहां पर हो जाएगा, ठीक है। बेहतरीन है आपका, बहुत अच्छे। आगे बढ़ेंगे, किसी धन का किनारा आठ सेंटीमीटर है तो धन का घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा बताएं। किसी घन का जो किनारा आठ सेंटीमीटर है तो घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा। The edge of a coin in 8 centimeter, what is the total surface area of the coin? बताएं क्या होगा। बहुत अच्छे, तो आप सभी लोग जानते हैं क्या होता है आपका सिक्स ए स्क्वायर होता है। क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर। तो छह एक, ये क्या है आपका आठ है, तो आठ का वर्ग यानी कि छह गुणा के चौसठ, और जब आप छह में चौसठ का गुणा करोगे तो कितनी बार जाएगा, चौसठ का गुणा पांच में करेंगे तीन सौ बीस, और तीन सौ बीस में चौसठ जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ चौरासी, यानी कि इसका हमें गुणा भी नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्टली आंसर कितना आ जाता है 384। क्या आ जाएगा? 384। इसका डायरेक्ट आंसर आप लोगों का यहां पर निकल आएगा। गुणा कैसे किया? चौसठ का गुणा हमें छह में करना नहीं आता, तो हम चौसठ का गुणा कितने में कर लेंगे? पांच में कर लेंगे। और चौसठ का गुणा पांच में कितना होता है? 320, उसमें चौसठ जोड़ दो तीन सौ चौरासी। गुणा भी खुद से हमें नहीं करना पड़ा, आंखों ही आंखों में गुणा हो जाएगा। अगला सवाल देखेंगे, अगला सवाल देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस से। पेपर बहुत ही इजी आ रहा है, जितना आरडब्ल्यूए पर पढ़ाया गया है उससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, बेफिक्र हो जाओ। बहुत शानदार आप लोगों का पेपर होने वाला है, बहुत जानदार, बहुत जबरदस्त। What will be the total discount on पांच हजार by five thousand by giving a single discount instead of giving two separate discount of ten and twenty percent? पांच हजार रुपए पर, पांच हजार रुपए की किसी वस्तु पर दस परसेंट और बीस परसेंट की दो अलग अलग छूट ना देकर एक एकल छूट देने पर कुल कितनी छूट होगी? वेरी गुड, हाँ बिल्कुल उसी में से आ रहा है, एकदम वैसे ही आएगा। तो आप देखोगे दस परसेंट और बीस परसेंट, मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट है कोई वैल्यू, ठीक है, उस पर अगर मैं बीस परसेंट की छूट देता हूं तो कितना हो जाता है? अस्सी, और अस्सी पे जब मैं दस प्रतिशत की छूट देता हूं तो अस्सी के दस प्रतिशत कितना होता है? आठ, यानी कि यहां पर कितना हो जाता है? बहत्तर। और यहां पे हमने कितने परसेंट की छूट दी थी? बीस की, ठीक है। अब आप देखोगे सौ से कितना हो जाता है? बहत्तर हो जाता है, यानी कि ओवरऑल हम कितनी, कितना डिस्काउंट देते हैं? अट्ठाईस परसेंट का। ओवरऑल कितना डिस्काउंट दे रहे हैं? तो आप कहोगे जी अट्ठाईस प्रतिशत का डिस्काउंट हम देते हैं जब हम अलग अलग छूट ना देकर के दस और बीस प्रतिशत की छूट देते हैं, अट्ठाईस परसेंट का। तो आप यहां पर देखेंगे हमसे कितने का पूछा है? पांच हजार का, तो पांच हजार का अट्ठाईस परसेंट निकाल दो। क्या कर दो? पांच हजार का अट्ठाईस परसेंट निकाल दो। अट्ठाईस का गुणा जब पचास में करोगे तो कितना आ जाएगा? चौदह सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा आपका? चौदह सौ आ जाएगा डायरेक्ट। बेहतरीन तरह से आंसर हो चुका है। हंड्रेड में जब बीस परसेंट डिस्काउंट देते हैं अस्सी, अस्सी में दस परसेंट डिस्काउंट दिया यानी कि माइनस आठ बहत्तर, यानी कि हंड्रेड की वैल्यू को हम जब दो बार डिस्काउंट देंगे तो लगातार तो कितनी, कितना डिस्काउंट मिलता है टोटल? बहत्तर, यानी कि अट्ठाईस परसेंट का। कितना? अट्ठाईस परसेंट का। तो पांच हजार का अट्ठाईस परसेंट हमने यहां पर निकाल दिया है। अगला सवाल, अनिल एक कार को, बढ़िया सवाल है, बताएंगे। अनिल एक कार को साढ़े तीन लाख रुपए में खरीदता है और उसकी मरम्मत में साढ़े तीन लाख रुपए में कोई कार खरीदी, उसकी मरम्मत में वह कार, कार के क्रय मूल्य का बीस प्रतिशत खर्च कर देता है। अब उसे कार को किस मूल्य पर बेचना चाहिए जिससे अनिल को बीस प्रतिशत का क्या हो, लाभ हो। देखेंगे, Anil bought a car for तीन लाख पचास हजार, he buys it in rupees twenty percent, rupees twenty percent of the cost price of the car in repairing it. Now at what price should he sell the car so that Anil can make a profit twenty percent? क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो आप देखोगे कि भाई साहब साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन लाख रुपए में कोई वस्तु खरीदी, कार खरीदी, उस पर बीस प्रतिशत खर्च कर दिया। कितना कर दिया? बीस प्रतिशत। तो आप यहाँ से लगा लोगे, पैंतीस सौ का जब बीस में गुणा करते हैं कितना आ जाता है? सत्तर हज़ार। यानी कि साढ़े तीन लाख की तो कार थी, उसमें सत्तर हज़ार अपनी जेब से और लगा दिए, तो अब वो कार कितने की हो गई? चार लाख बीस हज़ार की। अब वो कार कितने की हो गई आपकी? चार लाख बीस हज़ार। उसके टोटल रुपए उसकी जेब से कितने चले गए? चार लाख बीस हज़ार चले गए। उसे क्या चाहिए यहाँ पर? चार लाख बीस हज़ार रुपए आपके जा चुके हैं, ठीक है। अब चाहिए क्या था? साढ़े तीन लाख प्लस बीस प्लस सत्तर हज़ार, सत्तर हज़ार टोटल रुपए जो जा चुके हैं वो जा चुके हैं चार लाख बीस हज़ार। कितना आपको प्रॉफिट चाहिए था? आप कहेंगे बीस प्रतिशत का। कितना? बीस परसेंट का। तो हम क्या कर लेंगे यहाँ पर? फोर चार लाख बीस हजार गुणा one twenty upon hundred, one twenty upon hundred, zero से जीरो कट गया, दो के पहाड़े से आपके, अब आप यहाँ से काट सकते हैं, इस जीरो से ये जीरो काट दो। चार लाख बीस हजार का जब आप बारह में गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा? पांच लाख चार हजार आ जाएगा। क्या आ जाएगा? पांच लाख चार हजार यहां पर इसका राइट आंसर आ जाएगा। Option B will be the right answer. ठीक है, कैसे? तो आप देख सकते हैं कि बयालीस हजार का जब हम गुणा बीस परसेंट, बयालीस, चार लाख बीस हजार का जब बीस परसेंट निकालेंगे कितना आएगा? चौरासी हजार। और चार लाख बीस हजार में जब चौरासी हजार जोड़े जाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर? बहत्तर। कैसे आया? अच्छा, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में बहत्तर कैसे आया? देखो, जब हंड्रेड परसेंट में हमने बीस प्रतिशत का डिस्काउंट दिया तो अस्सी परसेंट, अस्सी आ गया। अब इस अस्सी पे जब हम दस प्रतिशत का डिस्काउंट देते हैं तो अस्सी का दस परसेंट कितना होता है? माइनस आठ, और अस्सी में से आठ घटाएंगे तो बहत्तर, यानी कि ओवरऑल हमने डिस्काउंट कितना दिया? अट्ठाईस परसेंट, यहां से बहत्तर आया। ठीक है, चलिए, तो क्या हो गया इसका राइट आंसर आपका? पांच लाख चार हजार आ गया। जो दोस्त कह रहे हैं कि सर शॉर्ट बताइए, तो शॉर्ट में ये क्वेश्चन सिर्फ इतना सा है आपका कि आप इसे आंखों आंखों में भी कर सकते हैं कि तीन लाख पचास हजार का, तीन लाख पचास हजार का एक सौ बीस परसेंट और फिर उसका क्या करना है आपको, फिर उसका एक सौ बीस परसेंट कर देना है बस। इसका क्या आ जाएगा आपका? चार लाख बीस हजार आ जाएगा, और चार लाख बीस हजार का आपको यहाँ पर एक सौ बीस प्रतिशत कर देना है। आंसर क्या आ जाएगा आपका? पांच लाख चार हजार आ जाएगा। सिर्फ इतना सा आंसर है। ठीक है, चलो, ये कैलकुलेशन ऐसी होती है कि इन्हें हम दिमाग में भी कर सकते हैं, इन्हें हम यहाँ पर दिमाग में भी कर सकते हैं इन कैलकुलेशंस को। अगला देखेंगे, गौरव चौदह परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर संदीप से पंद्रह सौ रुपए उधार लेता है। एक वर्ष बाद ऋण चुकाने के लिए गौरव द्वारा संदीप को कुल कितनी धनराशि वापस करनी होगी? Very good.
बहुत अच्छे, है ना? 120 बाई 120 इसलिए आप चाहें तो 20 परसेंट डिस्काउंट निकाल के 100 में जोड़ दो, 100 प्रतिशत में पूरी रकम में जोड़ दो। 120 निकालने से ये होता है हमें दोबारा से जोड़ना नहीं पड़ता, ठीक है। अब आप देखोगे कि 14 प्रतिशत कितने में, 1500 में। अब देखो जो कह रहे थे कि हम 120 क्यों कर रहे हैं वो समझिए। देखिए 1500 गुणा, अब मैं यहाँ पे 14 परसेंट निकालू 1500 का, ठीक है, तो ये निकाल लिए कितनी बार जाएगा, आप कहोगे 210 बार जाएगा। कितना, 210। अब ये 210 तो ब्याज निकल आई, टोटल कितना देना था, टोटल हमें देना था यहां पर कितना, 210, और जो हमने पैसे उधार लिए थे वो भी तो देने होंगे, तो ये 1500 जोड़ा हमने तो ये आ गया क्या, 1710। क्या आ गया, 1710। अब यहां पर हमें 1500 क्यों जोड़ना पड़ा, क्योंकि हमने 14 में गुणा करा है। अगर हम यहीं पर 114 में गुणा कर देते तो क्या आ जाता आपका, तो डायरेक्टली आंसर आ जाता 1710। ऐसे ही यहां पर 120 का गुणा इसलिए कर रहे हैं कि हमें बार बार जोड़ने ना पड़े, शॉर्टकट में जल्दी सवाल आपका हो सके, ठीक है। चलिए क्लियर है, समझ में आया। जैसे यहां पर एक देखो, यहां पर मैंने 14 सिर्फ यूज किया तो यहां पर तो इसकी क्या आ गई, ब्याज आ गई, लेकिन हमें ओवरऑल दोनों का टोटल चाहिए, तो हमने 1500 जो रुपए देने थे वो और ब्याज दोनों को जोड़ के देखिए 1710 कर दिया। अगर ऐसे नहीं करना चाहते तो 1500 गुणा 114 बटे सौ, तब भी यही आंसर आएगा आपका, तब भी क्या आएगा, यही आंसर आएगा, ठीक है। बहुत अच्छी, आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल, ए बी की तुलना में दुगना अधिक कार्यकुशल है और वे दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को तेरह दिनों में पूरा करते हैं, ए अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? क्वेश्चन नंबर नाइन बताएं। बहुत अच्छे, क्या है, A is twice as efficient a workman as B and together they can complete a piece of work in thirteen, thirteen days. In how many days will alone be able to complete the work? क्या होगा, तो आप देखोगे जो ए है ये बी की अपेक्षा कैसा काम करता है, दुगना काम करता है। मान लिया मैंने कि बी काम करता है एक, बी कितना काम करता है, एक करता है, तो ए कितना करेगा, दो, क्योंकि दुगना कर रहे हैं। अब ए और बी दोनों मिलकर के कितना काम करेंगे, ए और बी दोनों मिलकर के कितना काम करेंगे, तो आप कहोगे कि ए और बी दोनों मिलकर के काम करेंगे तीन, क्योंकि दो और एक क्या हो गया, तीन। और कितने दिन तक काम करेंगे, तेरह दिन तक। तो जो टोटल वर्क है वो कितना निकल आया, टोटल वर्क जो है वो कितना निकल आया, उनतालीस निकल आया, यानी कि थर्टी नाइन निकल आया, ठीक है। टोटल वर्क कितना निकल आया आपका, थर्टी नाइन। हमसे पूछा है कि ए अकेले कितना काम करेगा, कौन है ए, कितने दिन में, तो थर्टी नाइन, और ए एक दिन में काम करता कितना है, दो, यानी कि थर्टी नाइन अपॉइंट टू जब आप यहां पर करोगे तो क्या आ जाएगा, साढ़े उन्नीस, उन्नीस सहित एक बट्टे दो, इसका राइट आंसर आ जाएगा। Option C will be the right answer. क्या है, ऑप्शन सी इस सवाल का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कैसे हुआ वो आपके सामने है, ठीक है, बहुत अच्छे।
लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, बढ़िया सवाल है आपका यहाँ पर। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, मैथ्स का लास्ट क्वेश्चन है आपका कि a train running at a certain speed covers a distance of 180 kilometre in 4 hours. If the speed is increased then now the train covers the same distance in 3 hours, then what will be the initial speed and the increased speed of the train? बताएं कि एक ट्रेन किसी निश्चित चाल से चलकर 180 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में पूरी तय करती है। यदि चाल को बढ़ा दिया जाए तो अब वह ट्रेन उसी दूरी को 3 घंटे में तय करती है। तो ट्रेन की शुरुआती चाल व बढ़ी हुई चाल कितनी होगी? ठीक है, तो आप देखेंगे कि पहले 180 किलोमीटर की जो दूरी है वो कितने घंटे में? 4 घंटे में। 180 किलोमीटर की जो दूरी थी कितने घंटे में? 4 घंटे में। यानी कि हम यहां पर कह सकते हैं कि जो स्पीड आ गई वो कितनी आ गई? 45 किलोमीटर प्रति आवर आ गई स्पीड। कौन सी? पहले वाली। तो अब आपको पूरा सवाल भी सॉल्व नहीं करना था। आप देखोगे कि पहले वाली में सिर्फ ऑप्शन सी ही एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें पहले 45 लिखा है, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, सी हो, क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। पूरा सवाल भी सॉल्व नहीं करना पड़ा, पूरा भी सॉल्व कर लो, कोई बहुत बड़ा सवाल नहीं है। अब थोड़ी स्पीड बढ़ा दी गई तो 3 घंटे में तय कर ली। अब वही दूरी कितनी? 180 किलोमीटर की दूरी 3 घंटे में तय करी। अब स्पीड कितनी आ गई? 60 किलोमीटर घंटे आ गई। क्या आ गई? 60 किलोमीटर घंटे। तो पहले कितनी थी? 45, अब कितनी हो गई? 60। तो पहले 45 बाद में 60, पहले 45 बाद में 60। 10 में से 10 किन किन साथियों के एक बार हाथ खड़ा करके बताएंगे कि सर हमारे यहाँ पर 10 में से 10 रीजनिंग में थे, और जो नए नए तरीके आपको कुछ यहाँ पर देखने के लिए मिले होंगे मैथ्स में, तो वो तरीके आपको यहाँ पर कैसे लगे हैं। चलिए अब आप देखेंगे उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद के साथ वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले पद से है। ये सवाल किस चीज का है जी? ये रीजनिंग के सवाल आपके आ चुके हैं। कितने? रीजनिंग के आपके 5 सवाल आ चुके हैं। ठीक है जी, बहुत अच्छे। तो आप देखोगे कि कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है, कैसे होगा, कैसे होगा कोडिंग डिकोडिंग का सवाल? अब या तो आपके पास दो तरीके होते हैं, या तो आप इनके अल्फाबेट को लिखिए, अल्फाबेट को लिख, इनके जो डिजिट होते हैं उन्हें लिखिए, उसके बाद कंपैरिजन कीजिए, या फिर डायरेक्टली मैं देखता हूं कि ए से जेड कितना अंतर है, आप कहोगे माइनस वन का, क्यू से एस कितना अंतर है, आप कहोगे प्लस टू का, यू से आर कितना अंतर है, यू होता है 21 पे, आर होता है 18 पे, यानी कि माइनस तीन। ए और ई में कितना अंतर है, आप कहोगे प्लस चार। आर और आर और एम में कितने का अंतर है, आप कहोगे माइनस पांच, क्योंकि आर होता है आपका 18 और एम होता है आपका कितना 13। आई और ओ में कितना अंतर है तो आप कहोगे प्लस छह। तो क्या आपको यहां पर एक सीरीज समझ में आ रही है कि minus one plus two minus three plus four minus five plus six minus seven, क्या हो जाएगा? माइनस सेवन। कितने हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो यहां पर क्या आ जाएगा? प्लस आठ। ये लॉजिक आपका यहां पर क्या कर रहा है? काम कर रहा है, क्योंकि m कितना होता है? तेरह, प्लस आठ कर दिया u यानी कि इक्कीस आ गया। अब इसमें देख लो ह्यूमिडिटी में, तो h में जब मैं माइनस वन करूंगा तो क्या आ जाएगा? आप कहोगे f आ जाएगा, सॉरी g आ जाएगा। H में जब हम यहां पर माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा? G आ जाएगा। अब दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए, A और C। क्या हो गया? A और C आपका एलिमिनेट हो गया। आपको पता है कि जो लास्ट वाला डिजिट है Y, इसमें मुझे प्लस आठ करना है। इसमें क्या करना है? प्लस आठ करना है। तो Y में जब मैं प्लस आठ करूंगा तो क्या आ जाएगा? G आ जाएगा। यानी कि शुरुआत भी G से होनी चाहिए और अंत भी G पे होना चाहिए। तो ठीक है, यहां पर भी G है, यहां पर भी G है, यहां से हमारी कोई भी बात नहीं बनी। दूसरा देखेंगे U, अब यहां पर हमने माइनस वन कर दिया था, यहां पर क्या करना होगा? Plus two. U में जब हम प्लस टू करेंगे, U की वैल्यू इक्कीस, प्लस टू करके क्या आ जाएगा? W आ जाएगा। क्या आ जाएगा? W। यानी कि वह ऑप्शन आंसर होगा जिसकी शुरुआत G और W से हो रही होगी, D नहीं होगा क्योंकि G V से हो रही है, इसलिए ऑप्शन बी क्या हो जाएगा इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या ठीक है, क्या हो जाएगा आपका यहां पर? बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पूरा आपको सॉल्व नहीं करना, आपने लॉजिक पहचान लिया था, शुरू के दो लेटर से ही आपको यहां पर क्या है आंसर मिल जाएगा ऑप्शन को एलिमिनेट करके। अगला देखेंगे, उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को पूरा करेगी। सात बाईस बावन सतानवे एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तावन आपका नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, बताएं। तो आप देखोगे सात और बाईस में डिफरेंस कितने का आप कहोगे पंद्रह का, बाईस और बावन में डिफरेंस कितने का आप कहोगे तीस का, बावन और सतानवे में डिफरेंस कितने का आप कहोगे पैंतालीस का, सतानवे और एक सौ सत्तावन में डिफरेंस कितने का आप कहोगे साठ का। अब अगली क्या आएगी, तो आप यहां पर देख पा रहे हैं कि पंद्रह तीस पैंतालीस साठ यानी कि प्लस पंद्रह हो रहा है हर बार। क्या है इस सीरीज में पंद्रह पैंतालीस, अब यहां पर क्या जुड़ेगा तो फिर प्लस पंद्रह करके पिचहत्तर, कितना जुड़ना चाहिए 157 में 75 जुड़ना चाहिए। तो यहां पर जब हम यहां पे पांच जोड़ेंगे 162 और 162 में 232 क्या हो जाएगा, पिचहत्तर जोड़ेंगे तो 232 हो जाएगा इसका right answer. Option B will be the right answer. ठीक है, चलिए अगला देखेंगे, व्यक्तियों की पंक्ति में ए बाएं से तेरहवें तथा दाएं से उन्नीसवें स्थान पर है, उस पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं?
बताएं। तो आप देखेंगे ए बाएं से तेरहवें स्थान पर है, कौन से लेफ्ट से है तेरहवें स्थान पर, और राइट से कौन से स्थान पर है उन्नीस पर, माइनस वन। तो लेफ्ट बायां कितना हो जाएगा आपका तेरह प्लस उन्नीस माइनस वन, यानी कि थर्टी वन क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा थर्टी वन। ठीक है, अगला देखेंगे, कवि का परिचय देते हुए वीणा ने कहा कि वह मेरे पति। ये कौन सा सवाल है? ये इशारा करने वाला सवाल है। इशारे वाले सवाल में हमें पेन भी नहीं उठाना होता, हम खुद अपने आप को मान लेते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूं कि मैं कौन हूं, मैं वीणा हूं। वीणा ने कहा कि वह मेरे पति, यानी कि वीणा के पति की पत्नी, तो कौन हो गई? खुद वीणा हो गई। वीणा यानी कि मेरे पत्नी के पुत्र, यानी कि मेरे पुत्र की बहन है, तो कौन हो गई? वो मेरी बेटी हो गई। अब जो कवि जिस फोटो की तरफ बात की थी ये तो बेटी थी वीणा की, तो वीणा कवि से कैसे संबंधित है? तो ये माता के रूप में संबंधित है। कैसे? माता के रूप में संबंधित है। आपकी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इस सवाल का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, किसी निश्चित कूट भाषा में पार्क को ये लिखा जाता है, रोड को ये लिखा जाता है, पॉन्ड को ये लिखा जाता है, लेन को ये लिखा जाता है, तो उसी भाषा में लॉर्ड को क्या लिखा जाएगा, है ना। हमने आपको एक बात बताई थी, हमने आपको एक बात बताई थी कि जब इस तरीके के आपको दो तीन बार कोड दिए जाते हैं तो ये कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन होता है। कैसे? लॉर्ड, आपको यहां पर क्या करना होगा कि एल के लिए कौन सा शब्द यूज हुआ है, तो आप देखोगे एल के लिए टू यूज हुआ है, यहां पर क्या टू। ओ के लिए क्या यूज हुआ है, तो ओ के लिए यहां पर पांच यूज हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा पांच। आर के लिए आपका क्या यूज हुआ है, तो आर के लिए यहां पर तीन यूज हुआ है, यानी कि तीन। और आप यहीं पर देख पाएंगे कि ऑप्शन सी में क्या है दो सौ तिरपन, बाकी किसी में भी नहीं है। तो ये थे आपके रीजनिंग के पांच क्वेश्चन और मैथ के आपके दस क्वेश्चन। ठीक है जी, चलिए अब इसके आगे धर्मेंद्र सर आपकी कमान संभालेंगे, तो देखते हैं, आ जाइए चलिए।
जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है एकदम मेरे आर्मी के चीते बहुत बढ़िया हैं, बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद हैं और उनका जो वर्दी पाने का सपना है बहुत नज़दीक उन्हें लेकर आ रहा है, जैसे जैसे लेकर जा रहा है, जैसे जैसे उनका एग्जाम नज़दीक आ रहा है। तो जवानों, Army GD के एग्जाम का अगर हम ओवरऑल एनालिसिस देखें तो एक आसान ही पेपर बच्चों को देखने को मिला है। अगर किसी बच्चे ने बहुत अच्छे से सारी क्लासेस ली हैं और बहुत अच्छे से उसने मॉक टेस्ट लगाए हैं, बहुत अच्छे से गागर में सागर ली है, तो उसको कोई एक प्रतिशत भी दिक्कत नहीं आई है। जितने क्वेश्चन एक टॉपर छात्र करता है उतने क्वेश्चन उन सभी ने किए हैं। तो वैसा ही कुछ आपके साथ भी हम अंदाजा लगा सकते हैं। अगर आपने एक बहुत अच्छी मेहनत की है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका पेपर भी अच्छा होगा। बाकी जैसे ही पेपर होंगे तो थोड़ा सा आपको और उसके बारे में कुछ आइडियाज हम दे देंगे। तो सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। अमन जी के क्विज, धर्मेंद्र सर का लाडला भैया, बहुत बहुत प्यार आपके लिए। सौरभ बघेल सर, एक क्वेश्चन है मेरा, सौरभ पूछिएगा। बाकी क्रेजी स्टूडेंट, जय हिंद भाई, Indian army crazy student, Rinku Chaudhary, Sonam Mondal. तो आ जाइए, सभी लोगों का स्वागत है इस बेहतरीन से क्वेश्चंस के कलेक्शन में। यह है आपके सामने पहला क्वेश्चन, करेंगे इसका सही जवाब। विद्युत फ्यूज के लिए प्रयुक्त सामग्री टिन और सीसा का मिश्र धातु है, ठीक है, ये उसने यही बता दिया हमें। अब वो पूछता है इस मिश्र धातु में क्या होना चाहिए। तो देखिए जो फ्यूज होता है उसमें आपको क्या चाहिए कि वो खुद गल जाए। जब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी पीछे से आए, वोल्टेज ज्यादा आए, तो वो खुद से पिघल जाए, यानी कि गलनांक तो उसका निम्न होना चाहिए। और जितनी सारी इलेक्ट्रिसिटी है वो जल्दी से जल्दी ऊष्मा में बदले, यानी कि प्रतिरोध उसका उच्च होना चाहिए, यानी कि निम्न गलनांक होना चाहिए और उच्च प्रतिरोध होना चाहिए। निम्न गलनांक होना चाहिए और उच्च कैसा होना चाहिए प्यारे बच्चों, उसका प्रतिरोध होना चाहिए। तो ए इसका सही जवाब हो जाएगा। एकदम सभी जबरदस्त आंसर कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि इन्होंने पूछा है, इसमें जी का मान पूछा है, बस कुछ क्वेश्चन मत पढ़िए, केवल कैपिटल जी का मान पढ़िए। कैपिटल जी का मान क्या होता है, 6.67 गुणा दस की पावर, पहली बात तो माइनस ग्यारह होती है, ठीक है, तो माइनस सत्रह सौ होने से रही, माइनस ग्यारह या तो ये है या तो ये है। अब ये देखिए इसकी यूनिट क्या होती है, तो प्यारे बच्चों यूनिट जो होती है वो ये वाली होती है, newton metre square per KG square, यानी कि केजी स्क्वायर नीचे होता है, अगर आप इसको ऊपर लेके भी आएंगे तो ये हो जाएगा आपका केजी की पावर माइनस टू, ठीक है। तो <clears throat> इस तरह से ये क्वेश्चन बनता है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा, फोर इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नहीं होगा, बिल्कुल सी आप सही कह रहे हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। किसी पिंड का जड़त्व आघूर्ण 100 केजी मीटर स्क्वायर है, यदि इस पिंड पर 50 न्यूटन बलाघूर्ण लगाया जाता है तो पिंड में उत्पन्न कोणीय त्वरण कितना होगा। एक आसान प्रश्न फिर से, टाउ बराबर क्या होता है, आई अल्फा, टाउ बराबर आई अल्फा। टाउ कितना है बच्चों, 100 है। आई कितना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपसे पूछा है क्या, 50 न्यूटन का बलाघूर्ण, अच्छा सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने, बलाघूर्ण दे रखा है 50 न्यूटन का और मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसका 100 का है और अल्फा हमसे पूछा है। कितने बार कट जाएगा, दो बार। अब दो आंसर नहीं आएगा इसका, एक बटे दो आ जाएगा, और एक बटे दो का मतलब जीरो पॉइंट पाँच। तो कितना आंसर रहा होगा बच्चों यहाँ पे, जीरो पॉइंट फाइव आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन होगा, zero point five radian per second square. तो ये आपका एक बेसिक सा फॉर्मूला हो गया। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखें जवान, बंदूक से चलाई गई 20 ग्राम द्रव्यमान की गोली का संवेग इतना है तो जूल में इस गोली की गतिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो गतिज ऊर्जा का संवेग के साथ क्या रिलेशन होता है? P square by two M होता है। तो गतिज ऊर्जा कितनी होती है भाई, निकालनी है, और संवेग कितना दे रखा है 10, तो 10 का स्क्वायर 100 हो जाएगा बटे दो गुणा मास कितना हो जाएगा 20 ग्राम, लेकिन ग्राम को हमें किसमें बदलना पड़ेगा, किलोग्राम में, ठीक है। तो 100, अब ये 1000 कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, 1000 ऊपर चला जाएगा और दो गुणा 20। और आंसर किसमें पूछा गया है आपसे, जूल में इस गोली की गतिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए। जूल में आंसर पूछा है तो 20 से कितने बार कट जाएगा, 5 बार कट जाएगा, 2 से कितने बार कट जाएगा, 500 बार कट जाएगा, तो पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस, पच्चीस सौ जूल इसका सही जवाब हो जाएगा। कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, पच्चीस सौ जवाब इसका, <clears throat> पच्चीस सौ जूल इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, बताएंगे मुझे एक बार सही जवाब। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अभिसारी लेंस की क्षमता धनात्मक होती है। बहुत आसान सवाल है, बशर्ते आपको यह आना चाहिए कि अभिसारी लेंस कौन होता है। तो प्यारे बच्चों, अभिसारी लेंस होता है जो किरणों को इकट्ठा करता है, और किरणों को इकट्ठा कौन करता है, आपका उत्तल लेंस। किरणों को इकट्ठा करता है उत्तल यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, और ये होता है आपका अपसारी यानी कि किरणों को जो बिखेरता है वो अवतल लेंस होता है यानी कि कॉन्केव लेंस होता है, ठीक है। अब देखिए जरा, <clears throat> उत्तल लेंस जो होता है आपका, उत्तल लेंस कुछ इस तरीके से होता है, और इसका सर्कल किधर कंप्लीट होगा, इधर की तरफ, और इधर की दूरी कैसे लेते हो आप, प्लस लेते हो, तो इसकी तो क्षमता बिल्कुल धनात्मक ली जाती है, ये करेक्ट जवाब है। और अपसारी लेंस की क्षमता, अवतल का जो सर्कल कंप्लीट होगा प्यारे बच्चों, अवतल का सर्कल इधर कंप्लीट होगा, तो ये कैसी ली जाती है, ऋणात्मक ली जाती है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो दोनों ही बिल्कुल अपने आप में सही आंसर हैं, बिल्कुल करेक्ट है दोनों, बहुत शानदार। रविकांत यादव, राम राम भाई, तो आप लोग बिल्कुल करेक्ट जवाब दे रहे हैं। नितेश हैं, cricket boy, Ravikant, Vinay, Anil, Sumer, fan Bhagat Singh का, वेरी गुड। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है, इसी लेंस के सामने कितनी दूरी पर कोई वस्तु रखी जाए कि उस वस्तु का समान आकार का वास्तविक प्रतिबिंब बने। देखिए, अगर आप किसी भी लेंस के सामने, अगर आप किसी भी लेंस के सामने कोई वस्तु रखते हैं ताकि उसका समान आकार का प्रतिबिंब बने, तो प्यारे बच्चों आपको उसे कहाँ रखना होता है, सी पर रखना होता है। कहाँ पर, सी पर। अगर आप सी पर कोई भी ऑब्जेक्ट रखेंगे, अगर आप सी पर कोई भी ऑब्जेक्ट रखेंगे तो उसका समान आकार का प्रतिबिंब बनेगा। अच्छा, हमें दे रखी है फोकस दूरी, फोकस दूरी कितनी है, 15। फोकस दूरी 15 होती है, और यहां से यहां तक की दूरी जो होती है वो इसकी दुगनी होती है, तो कितनी हो जाएगी, 30 सेंटीमीटर। तो इसमें दो चीजें आपसे चेक करा रहा है कि आपको यह पता होना चाहिए कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यहां रखा है तब उसका सेम प्रतिबिंब बनेगा, और दूसरी चीज पूछी है कि ये इसकी दोगुनी होती है। तो दो चीजें आपसे पूछी हैं, लेकिन आप लोग जबरदस्त आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। एक बल एफ के एक्स और वाई घटक क्रम से है 30 डिग्री पर एक्स अक्ष, देखिए इसने दिया है 30 डिग्री पर एक्स अक्ष पर है, यानी कि कहना वो ये चाहता है कि कोई फोर्स लगा हुआ है कुछ इस तरह, तेरी पलकें मेरी पलकों से मिला ले, कुछ इस तरह एक फोर्स लगा हुआ है, ठीक है। ये आपका एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट है, और यहां पर 30 डिग्री पर एक्स अक्ष से एक फोर्स लगा हुआ है, ठीक है।
ये आपका 30 डिग्री पर एक्स अक्ष से एक फोर्स लगा हुआ है। कितने डिग्री से? 30 डिग्री से, है ना जी। तो मुझे बताओ इसका इधर कंपोनेंट कितना हो जाएगा? अगर ये F है तो प्यारे बच्चों ये कंपोनेंट हो जाता है इसका F cos 30, ठीक है, और ये कंपोनेंट कितना हो जाता है F sin 30, F cos 30, F sin 30। F cos 30 का मतलब कितना हो जाएगा? F sin 30 की वैल्यू एक बटे दो, कॉस 30 की वैल्यू एक बटे दो, और कॉस 30 की वैल्यू तो एक बटे दो होती है ना, sine sorry root three by two, cos thirty की value root three by two, root three by two, तो F into root three by two हो जाएगा और साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू हो जाएगी, तो एफ बाई टू हो जाएगा और root three F by two हो जाएगा। तो एक्स अक्ष पर कितना बनेगा? Root three F by two, और वाई अक्ष पर कितना बनेगा? एफ बाई टू। तो कंपोनेंट आप सबको करने आने चाहिए, बहुत आसान सी बात है कंपोनेंट करना। अगला क्वेश्चन देखें जरा, न्यूटन की गति का दूसरा नियम क्या होता है? तो प्यारे बच्चों न्यूटन की गति का दूसरा नियम बल और त्वरण के बीच रिलेशन दिखाता है, फोर्स और एक्सेलरेशन के बीच रिलेशन दिखाता है, जिसको हम किसका नियम बोलते हैं? त्वरण का नियम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चावल पकाने में सबसे अधिक समय, खाने को पकने में सबसे अधिक समय ऊंचाई पर लगता है। ऊंचाई पर बढ़ने के साथ साथ दाब आपका घट जाता है और प्रेशर के घटने से बॉइलिंग पॉइंट घट जाता है। अगर बॉइलिंग पॉइंट घट गया तो खाना आपका देरी से पकता है। इसका भी आंसर बहुत आसान है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पर लोहा चुंबकीय गुण खो देता है। किस पर लोहा चुंबकीय गुण खो देता है बताइए? तो लोहा जो है <clears throat> चुंबकीय गुण खोता है आपका क्यूरी तापमान पर। कहां पर बच्चों? क्यूरी तापमान पर। क्यूरी तापमान एक ऐसा तापमान है कि अगर हम इसके ऊपर या इस तक किसी भी वस्तु को गर्म करेंगे तो उसके अंदर से मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज पूरी तरह से खत्म हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक विद्युत चालक है? क्या प्लास्टिक की चादर? जी नहीं। आसुत जल क्या होता है बच्चों? Distilled water. देखिए पानी कभी भी विद्युत का चालक नहीं होता। पानी में मौजूद अशुद्धियां जैसे कि लोहा हो गया और आपका मिट्टी वगैरह हो गया, बहुत सारी चीजें मौजूद होती हैं जो उसको चालक बनाती हैं। अगर हम इनको बाहर निकाल दें तो पानी बिल्कुल भी चालक नहीं रहेगा, और अगर बाहर निकाल दोगे तो इसका नाम क्या बन जाता है? आसुत जल। क्या लकड़ी की पतली चादर? जी नहीं। लेकिन ह्यूमन बॉडी में आपने देखा होगा शॉक बहुत आराम से लग जाता है। अगला क्वेश्चन, किसी तरल के आदर्श प्रवाह को संतुष्ट होना चाहिए। तो देखिए अगर कोई फ्लूइड कहता है कि मैं आइडियल हूं, आदर्श हूं, तो उसको बच्चों कंटिन्यूटी इक्वेशन को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, उसको सांतत्यता के समीकरण को पूरी तरह से संतुष्ट करना पड़ेगा। ठीक है, ये इसका सही जवाब हो गया। अगला क्वेश्चन देखें प्यारे बच्चों, किसी पिंड का भार, पिंड का भार कहां पर ज्यादा होता है? तो पोल्स पर सबसे ज्यादा होता है। किसी पिंड का वेट ले लो, चाहे स्मॉल जी की वैल्यू ले लो, ये सारे के सारे पोल्स पर सबसे ज्यादा होती हैं। अगले क्वेश्चन देखेंगे, एक खाली एवं बंद पात्र में एक समान दर से वाष्प को प्रवेश कराया जाता है, पात्र में दाब। याद रखना, अगर किसी बर्तन में, अगर किसी बर्तन में खाली है और वो पूरी तरह से बंद है, अगर उसमें आप कोई भी मास डालोगे तो पीवी बराबर क्या होता है बच्चों? एम आर टी। यानी कि अगर प्रेशर बढ़ेगा, सॉरी मास बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा, द्रव्यमान बढ़ेगा तो लगातार प्रेशर क्या हो जाएगा? बढ़ता चला जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन हो जाएगा बच्चों ए। अगला क्वेश्चन देखें, लास्ट क्वेश्चन है, कि यदि दो पदार्थों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है और दूरी को पहली दूरी से चार गुना कर दिया जाता है तो फॉर्मूला क्या होता है, F बराबर G M one M two by R का स्क्वायर। और दूरी को अगर क्या कर दोगे आप चार गुना, यहाँ चार रखोगे तो ये सोलह हो जाएगा, यानी कि बल कितना हो जाएगा बच्चों, वन बाई सिक्सटीन। कितना हो जाएगा, वन बाई सिक्सटीन। तो बच्चों <clears throat> ये हो गए मेरी तरफ से फिजिक्स के पंद्रह क्वेश्चंस, और इन पंद्रह क्वेश्चंस में हमने देखा एक बहुत शानदार तरीके से ये आपका सेशन रहा। तो केमिस्ट्री के क्वेश्चंस का आप सभी लोग आनंद लीजिए अविनाश सर के साथ। जी सर।
आवाज ठीक। जय हिंद साथियों, मैं अविनाश विश्वकर्मा आपका स्वागत करता हूं मिनी मॉक टेस्ट में। टेक्निकल और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए ये आपके 10 क्वेश्चन बेहतरीन वाले और आज बिल्कुल कवर करेंगे बढ़िया तरीके से। ठीक है, चलिए, ठीक है, हाँ जी, पहले क्वेश्चन पर आते हैं और पहले क्वेश्चन पे यहाँ पर हमारा ये रहा पहला क्वेश्चन। जल्दी से फटाफट बताइए इसका आंसर और कवर करते हैं अच्छी तरीके से। ठीक है, चलिए, ठीक, ओके, ठीक, चलिए बढ़ते हैं। <laughs> मेरी क्लास में सुकून मिलता है बाबूजी। अच्छा बाबूजी, अच्छा किसी की क्लास में तो सुकून मिले, बढ़िया है। प्रकाश का प्रकीर्णन यानी कि जो लाइट आती है, लाइट आने के बाद इधर उधर भागती है, इसको कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। किसमें संभव होता है? तो जिसमें टिंडल प्रभाव संभव होता है वही है। सिम कौन सा? टिंडल प्रभाव। Scattering of light is possible in, तो टिंडल प्रभाव किससे संबंधित है जल्दी से बताइए, अपने आंसर दीजिए। बिल्कुल सही बात है, लव you बेटा, लव you.
कौन सा है बताइए? कोलाइडी विलयन है, वास्तविक है, निलंबन है, कोई सा नहीं। In colloidal solution, in true solution, in suspension, none of these, कौन सा होगा? तो कोलाइडी विलयन में संभव होता है प्रकाश का प्रकीर्णन, क्योंकि इसी में ही आपका कौन सा प्रभाव होता है? टिंडल प्रभाव होता है। हाँ जी बिल्कुल सही बात है, in the colloidal solution Tyndall प्रभाव। वाह बहुत गजब, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, यहां पर देखते हैं कितने बच्चों का सही रहता है, देखते हैं कितने बच्चों का बिल्कुल सही रहता है। कार्बनिक अम्ल है, कार्बनिक यानी कि यहां पर कार्बोनिक लिखा जाएगा, ऑर्गेनिक एसिड नहीं लिखा जाएगा, कार्बोनिक, कार्बोनिक है ये, कार्बोनिक, ठीक, कार्बो, कार्बो ऐसे कार्बोनिक अम्ल है। जल्दी से बताइए कार्बोनिक अम्ल इनमें से कौन सा होगा? कैल्शियम कार्बोनेट होगा, हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, फिनॉल होगा या मैग्नीशियम होगा? आपको ये बताने हैं। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम तो है ही नहीं कोई तत्व आपका बनेगा, ये कोई एसिड में तो नहीं आएगा। चलिए बचा है फिनॉल, हाइड्रोजन कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट। हिंट मैं आपको दे देता हूं, जो आपकी कोल्ड ड्रिंक में पड़ता है वो ही एसिड ये है, कार्बनिक अम्ल। कोल्ड ड्रिंक में जो पड़ता है कौन सा है? वो है आपका H two C O three. वो है कौन सा? H two C O three होगा, H two C O three. जी बिल्कुल सही बात है। कौन सा H two C O three? Phenol तो नहीं है, यह है आपका हाइड्रोजन कार्बोनेट। जब कार्बन डाइऑक्साइड को हम किसी लिक्विड में डाल देते हैं तो H two C O three carbonic अम्ल मिलता है। और जो फिनॉल है ये आपका कार्बोनिल है, ये कार्बोनिल एसिड है, ये आपका कार्बोनिक एसिड है। ठीक है, चलिए ऑप्शन बिल बिल्कुल सही है। चलिए बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन लगातार, गजब बच्चे गजब, वाह शेर। आते हैं क्वेश्चन नंबर किस पर, तीन पर आते हैं। बढ़िया सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अलग तरीके से बना के लेकर आए हैं। निम्न में से कौन सा संबंध सही नहीं है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से किसका संबंध ठीक नहीं है, है ना। वैसे संबंध ठीक वाली बात नहीं चल रही है, वैसे कि सामने ये जो इनके परमाणु भार लिखे हुए हैं ये क्या सही है? चलिए, which of the following relation is not correct, बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। देखो बच्चों ने बी ऑप्शन देने शुरू करे हैं, कुछ बच्चे सी भी दे रहे हैं, तो बताइए जल्दी से कौन सा ठीक है, कौन सा ठीक है। जी बिल्कुल, देखते हैं किसका सही आंसर होगा, किसका सही आंसर होगा। चलो देखते हैं। सोडियम का बेटा 23 परमाणु भार होता है, बहुत अच्छी बात है, ये तो जानते हैं सब बच्चे। पोटेशियम का उनतालीस होता है, 39 परमाणु भार, एटॉमिक मास, ये भी बिल्कुल ठीक है।
अब बचते हैं ये दोनों बाबूजी, हाइड्रोजन का एक ही होता है लेकिन हीलियम पे फंस गए। हीलियम का कितना होता है? चार होता है। हीलियम का कितना होता है? यहां पर चार होता है, तो हीलियम का संबंध सही नहीं है, हीलियम होगा। तो कौन सा हो गया? सी। अब बी वाले बच्चे थोड़ा सा ध्यान देना, परमाणु भार पूछा है मैंने, एटॉमिक मास, तो आपको मास देखना है, नंबर नहीं देखने, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक। पोटेशियम का 39 होता है बेटा, आर्गन का 40 होगा और आपका कैल्शियम का 40 होगा, ठीक है। और यहां पर जब क्वेश्चन आता है तो कौन सा संबंध सही नहीं है, हम वो लेते हैं जो सामान्य रूप से होता है। सामान्य रूप से पोटेशियम का उनतालीस होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, जीरो दशमलव एट, यहां पर ये मैं सही कर देता हूं, ये सल्फर है, ये सल्फर है, ठीक है। आज हमारे टाइपिस्ट को थोड़ा सा बुखार हो गया था, इस वजह से उसकी टाइपिंग में थोड़ी सी यहाँ पर गड़बड़ी रही है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कभी-कभी हो जाता है, है ना, इंसान के शरीर है, हो जाता है, बुखार बुखार चल रहे हैं आजकल, ठीक है। आप जैसे योद्धा हो या फिर दौड़ मारने वाले बालक हो तो उनको बुखार वगैरह थोड़ा कम चढ़ता है, लेकिन जो ऑफिशियली काम करते हैं उनको बुखार वगैरह थोड़ा ज़्यादा चल जाता है ना। चलिए, दशमलव एक मोल एस एट के अणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या कैसे निकालते हैं, बड़ा आसान बताया था मैंने। अणुओं की संख्या निकालनी है तो आवोगाद्रो नंबर लिखकर उसमें मोल की गुणा कर दो, बस। आवोगाद्रो नंबर लिखकर मोल की गुणा कर दो, तो अणुओं की संख्या निकालनी है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं, तो आवोगाद्रो नंबर कौन सा है, यही तो है छह दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस। इसमें किसकी गुणा कर देंगे, जो आपको मोल दे रखा है उसकी गुणा कर देंगे, जीरो दशमलव एक की गुणा कर देंगे। तो जब जीरो दशमलव एक की गुणा करोगे तो यहां पर जो घात है, पावर है, ये एक कम हो जाएगी। तो जब एक कम हो जाएगी तो क्या आएगा, ये आएगा आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, छह दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात बाईस, ट्वेंटी टू आ जाएगी पावर। इस बार बच्चों का गजब तरीके से सही है, यानी कि प्रैक्टिस में तो मजा है, पढ़ भी गजब रखा है। और एक वही बात बता दूं, पंद्रह क्वेश्चन Nursing असिस्टेंट और दस क्वेश्चन Technical के, अगर इसमें एक दो क्वेश्चन हार्ड आ रहा है तो वो सिर्फ आपके लिए नहीं हार्ड आ रहा, वो सभी के लिए हार्ड आ रहा है, क्योंकि सब बच्चा एक लेवल पे ही तैयारी करके जा रहा होगा, ठीक है। हो सकता है कि आपने पहले से ही उसको पढ़ रखा हो और एकदम से दिमाग में आ जाओ, गुरुजी ने बता दिया था उस दिन, बस लपेट कर आ जाओगे और यही आपकी मेरिट लेवल पर बढ़िया काम करेगी, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, पांच। मैग्नीशियम व ऑक्सीजन के संयोग से, यानी कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन के संयोग से एक यौगिक बना, उसका रासायनिक सूत्र कौन सा हो सकता है?
The chemical formula of the compound formed by the combination of magnesium and oxygen. तो कौन सा फॉर्मूला इसमें बन सकता है अगर मैं मैग्नीशियम और ऑक्सीजन को एक साथ जोड़ दूं? तो यहां बात करेंगे मैग्नीशियम की जो संयोजकता होती है ये कितनी होती है बेटा? दो होती है। मैग्नीशियम की संयोजकता कितनी? दो। कैसे पता करेंगे? दो आठ दो, है ना, इस तरीके से। और ऑक्सीजन की संयोजकता ये भी कितनी होती है? दो होती है। तो दो दो बराबर है, जब बराबर होता है तो कहीं भी किसी तरफ से कोई गुणा नहीं होती, तो इसका सीधा आंसर हो जाएगा MgO। इसका सीधा सा आंसर हो जाएगा MgO, magnesium oxide. Magnesium oxide C बिल्कुल सही आंसर है। वाह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत गजब। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छह पर आ जाएं। हाँ जी बिल्कुल आ जाएं। ये देखते हैं, बड़े ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से सुनना। NH3 की ज्यामिति किससे मेल नहीं खाती है? NH3 की ज्यामिति किससे मेल नहीं खाती है? The geometry of NH3 does not match with, बताइए किससे मैच नहीं करती है? तो यहां पर आपके चार ऑप्शन हैं, बड़े ध्यान से सुनो। कैसे सुनो? यहां पर देखो, नाइट्रोजन के नीचे होता है फास्फोरस, नाइट्रोजन के नीचे होता है फास्फोरस, ठीक है। नाना पाटेकर असरानी सब भाई, है ना, यही होता है ना। चलिए अब एक बात बताओ, नाइट्रोजन के साथ अगर तीन है, नाइट्रोजन के साथ अगर तीन है तो फास्फोरस के साथ भी तीन चल जाएगा, क्या दिक्कत है? नाइट्रोजन के साथ देखो तीन है, यहां भी नाइट्रोजन के साथ तीन Cl है, यहां फास्फोरस के साथ तीन Cl है, यहां फास्फोरस के साथ तीन H है, तो फास्फोरस कह रहा भैया मैं तेरा ही तो भाई हूं, मेरी आकृति तो तेरी आकृति जैसी ही रहेगी संरचना। तो कौन सा है वो गद्दार जो बिल्कुल अलग बैठा हुआ है? वो गद्दार है कहां पर? ये रहा BCl3। Boron कह रहा है मैं तो भैया तुम्हारे ग्रुप का हूं ही नहीं, बी तो पहले ही आ गया। तो BCl3 की जो ज्यामिति है, आकृति है, वो अलग होती है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ये वाला। एक तरीका और है, उसको भी देख लेते हैं, अगर ऐसे नहीं आता तो देखो बी का कितना होता है पांच, और आप क्या लिखोगे दो कोमा तीन करोगे, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं? लास्ट में तीन आ रहे हैं। नाइट्रोजन का कितना होता है सात, तो दो कोमा कितना करोगे पांच करोगे, लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं पांच। इसमें तीन जुड़ गए तो इलेक्ट्रॉन खत्म हो गए, इसमें तीन जुड़ गए तो दो इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं। तो किसी भी तरीके से देख लो तो बोरॉन की आकृति जो आपकी यौगिकों में होगी, कंपाउंड में होगी, वो नाइट्रोजन वाले से तो मैच करेगी ही नहीं, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना कि BCl3 NH3 से अलग होगा, ठीक है। और संरचना बनानी मैंने बताई थी, नाइट्रोजन को बीचों बीच में रख लो, तीन हाइड्रोजन दिखा दो, पांच इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे। BCl3 में ऐसा नहीं हो रहा, ठीक। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए हो जाएगा।
आगे आते हैं, चलिए देखते हैं, यहां पर एटीएम है। एटीएम, एटीएम का मतलब होता है वायुमंडलीय दाब। चलिए पहले इस क्वेश्चन को पढ़कर आप ये बताएं कि ये कौन सा नियम है, ये कौन सा नियम है, जल्दी से, ठीक है, ये कौन सा नियम है जल्दी से मुझे बताएं जी। 25 तारीख वाले बच्चों के जो पेपर हैं Technical Nursing असिस्टेंट, उनके लिए ही बेटा ये मिनी मॉक की सीरीज है, ठीक है। बॉयल का नियम है, शानदार, बहुत बढ़िया। स्थिर ताप कर दिया है तो बॉयल का नियम है। अब जब बॉयल का नियम है तो सूत्र क्या लगाओगे, P1 V1 बराबर P2 V2 हो जाएगा, है ना, ठीक है। अब देखो यहां पर दे रखा है किसी ताप पर, स्थिर ताप पर किसी 100 ml गैस का दाब कितना है, 1.5 एटीएम। लेकिन जब उसका हमने प्रेशर एटीएम दाब 2 एटीएम कर दिया तो उसका आयतन क्या होगा, चलो देखते हैं, चलो देखते हैं। P1 कितना है, P1 है 1.5, पहला प्रेशर, पहला ml कितना है, 100 ml है, 100 ml है। P2 कितना है, 2 एटीएम है। आपको क्या निकालना है, V2 निकालना है। अब जरा इसको यहां काट के देख लो, कितना हो जाएगा V2, कितना हो जाएगा V2, जल्दी से बताएं V2 कितना आ जाएगा, V2 कितना आ जाएगा जल्दी से बताओ। तो 2 से जब काटोगे तो 50 और 15 पंचे 75, तो कितना आ जाएगा, 75 ml आ जाएगा, 75 ml आ जाएगा। ये बेटा 1.5 है, 1.5 है तो 75 ml आ जाएगा। कहाँ है 75 ml, ये है आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही, ऑप्शन ए बिल्कुल सही, ऑप्शन ए बिल्कुल सही। ठीक, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर किस पर आते हैं, 8 पर। टोलुइन का सूत्र कौन सा होगा इनमें से, the formula of toluene is, बताइए इनमें से कौन सा है, जल्दी से बताइए फटाफट। नहीं बेटा क्लर्क के लिए नहीं, Technical और Nursing असिस्टेंट के लिए, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए टोलुइन का कौन सा सूत्र है, C six H five O H. बेटा ये तो फिनॉल के लिए है, ये तो फिनॉल का सूत्र है, फिनॉल का फॉर्मूला है ये, फिनॉल, फिनॉल। अच्छा ये किसका है, सी सिक्स एच सिक्स, ये बेंजीन का है, किसका है, बेंजीन का है, बेंजीन है ना। ये किसका है, C six H five C double H, ये बेंजोइक अम्ल का है, ये बेंजोइक अम्ल का है। बचा कौन सा, बी वाला, ये है आपका टोलुइन, ये है आपका टोलुइन। और टोलुइन से टीएनटी बनाया जाता है जो विस्फोटक होता है, एक्सप्लोजिव होता है।
ठीक है, विस्फोटक होता है। टोलुइन से जो बनेगा टी एन टी विस्फोटक, ठीक है। तो टोलुइन का फॉर्मूला होता है C six H five C H three होता है, ठीक, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर किस पर आते हैं, नाइन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन को एक बार ध्यान से पढ़िए और जल्दबाजी में आंसर नहीं लगाना है। जल्दबाजी में आंसर लगाओगे तो गलती कर बैठोगे, इसलिए पहले अपने ऑप्शन को ध्यान से पढ़ा करें। बच्चे तुरंत आंसर लगाना शुरू कर देते हैं, ध्यान से पढ़िए पहले। भगत सिंह, फैन भगत सिंह का, बहुत बढ़िया, पहली बार में ही गर्दा काट दी हो बेटा। ओजोन गैस के बारे में क्या सत्य है? What is the true about ozone gas? Ozone gas भैया क्या है इनमें से, क्या बवाल है? तो क्या यह पराबैंगनी किरणों को रोकती है? It blocks ultraviolet, blocks का मतलब रेसिस्ट कर लेती है अल्ट्रावायलेट रेस। इसका अणुभार 48 है, 48 है। Its molecular weight is 48। यह ऑक्सीजन का अपरूप है। It is an allotrope of oxygen. अच्छा, मुझे तो ये तीनों ही ठीक लग रहे हैं, आप बताइए आपका क्या कहना है? तो बिल्कुल सही बात है, अल्ट्रावायलेट को भी ये रोकती है, इसका अणुभार मॉलिक्यूलर मास 48 भी है और यह ऑक्सीजन का अपर रूप है। ये तीनों के तीनों ठीक हैं, तो इसका मतलब ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। बिल्कुल बहुत बढ़िया, बिल्कुल बहुत बढ़िया जी, गजब सर, रोल मचा दिया। अरे बालको, मुझसे ज्यादा रोल तो तुम मचा रहे हो, हैं? अब तो बस वर्दी लेकर कैड़ा रोल मचाना धर धर के, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक। हमको भी आपसे प्यार हो गया है श्याम चौधरी जी, बस एक बार वर्दी में आ जाओ, हैं, दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। चलिए आइए अंतिम क्वेश्चन पर दस, और ये आपका लास्ट क्वेश्चन यहाँ के लिए मिनी मॉक टेस्ट के लिए, ठीक है। वैसे हम मिलते रहेंगे आपसे जब आपकी, ठीक है, जब वैसे आपकी जॉब लग जाएगी और वर्दी में बस एक बार मैं देख लूं, बस समझो हरिद्वार में गंगा नहा लिए, ठीक। निम्न में से कौन सही नहीं है? तो ये बेटा ये एस है, ठीक है, मैंने पहले ही बताया था हमारी टाइपिस्ट बाबूजी थोड़े से बुखार में हैं, है ना, तो वो आपकी जैसे दौड़ वौड़ नहीं मार पाते इस वजह से बुखार में है। तो बताओ कौन सा नहीं हो सकता इनमें से, इनमें से कौन सा नहीं हो सकता? ये एस है, एस, एस, ठीक है बेटा, एस। चलिए तो बताइए इनमें से कौन सा नहीं हो सकता, है ना। तो एस में ये वही है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वाला, one S two, two S two, two P six, इस तरीके से। चलो देखते हैं। और एक बात ध्यान रखना, मैंने क्या कहा था, एस पी डी एफ, इसमें आप ज्यादा से ज्यादा दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हो, कम से कम जीरो। इसमें छह इलेक्ट्रॉन भर सकते हो, इसमें दस इलेक्ट्रॉन ज्यादा से ज्यादा, और इसमें चौदह इलेक्ट्रॉन आप भर सकते हो। अब जरा देख लेते हैं एस वाले में क्या होगा। यहां पर वन एस वन हो सकता है, वन एस वन हो सकता है जैसे हाइड्रोजन। वन एस जीरो हो सकता है जैसे एच प्लस, जैसे हाइड्रोजन, जैसे एच प्लस, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया एस खाली हो जाएगा, क्या दिक्कत है। वन एस टू ये तो हीलियम का ही है, ये तो हीलियम का ही है, हीलियम का है। और कौन सा नहीं हो सकता, एस में भैया दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, इन बाबूजी ने यहां पर तीन इलेक्ट्रॉन दिखा रखे हैं, तो ये बिल्कुल गलत तरीके से काम करेगा। तो ये हो गया आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही, डी ऑप्शन बिल्कुल सही। और जाते जाते बस आपसे यही कहना चाहेंगे, जितना भी आपने पढ़ा है, प्रैक्टिस सेट हो या फिर किसी तरीके की मैराथन है या आपकी क्लास है, मॉक टेस्ट है, उसका रिवीजन कर लीजिए, अच्छी तरीके से रिवीजन करिए। और आज के बाद हो सकता है कि मिले आपकी सीधा ज्वाइनिंग के बाद, ठीक है बेटा। चलिए अब अपने फटाफट नंबर बता दीजिए बढ़िया तरीके से। नौ, ठीक, तीन वाले बच्चे थोड़े से और मेहनत करें, मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा और बहुत ज़्यादा 99.9% बच्चे अच्छे से सेलेक्ट हो जाएं, ठीक है। और जो 0.1% बच्चे उनकी कोई मजबूरी रही होगी, पढ़ नहीं पाए, लेट बैच लिए होंगे, ठीक है। आठ नौ सात बहुत बढ़िया, नौ सात आठ पाँच, ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक। एक किसका स्कोर आ रहा है बेटा, अच्छे से मेहनत करो, अभी तीन चार दिन और हैं, ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक है। एक ईमानदारी से बताया करें, बिल्कुल लॉयल्टी से कि सर इतने बन रहे हैं। एक योद्धा बनने जा रहे हो, योद्धा तो अब मैं नहीं कहूंगा बार बार, मैं कहूंगा एक आर्मी में सेलेक्ट होने जा रहे हो, अपने अंदर दो चीजें रखना, एक ईमानदारी और एक हिम्मत, ठीक। हिम्मत से सच बोलो और ईमानदारी से मेहनत करो, ये जब तक रहेगा आपके खून में तब तक कोई रोकने वाला पैदा नहीं होगा, ठीक है जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। रोकने वाला पैदा होगा ही नहीं किसी पृथ्वी पर भी नहीं और मंगल ग्रह पर भी नहीं, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया, मिलते हैं आपकी वर्दी के साथ। अब, अब आएंगे आपके Technical वाले मैथ वाले सर, मोहित सर, आइए सर।
गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो <clears throat> चलिए एक बार बच्चे जल्दी से सभी लोग थम्स अप कीजिए। सभी को आवाज़ आ रही है ना अच्छे से? एक बार सभी लोग जल्दी से थम्स अप करेंगे कि आप सभी को आवाज़ आ रही है ना अच्छे से। जल्दी से थम्स अप करना है सभी को। ठीक। <clears throat> सर कल से नहीं होगा क्या? हाँ बच्चे, शायद कल से आपकी क्लासेस से नहीं चलेंगी मिनी मॉक की। आ, मिनी मॉक आप लोगों के ओवर हो रहे हैं आज। ठीक।
चलिए तो गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। मैं आप सभी का एक बार फिर से Rojgar with Ankit defence YouTube channel पे स्वागत करता हूं। और चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को जल्दी से। देखिए जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि हम लोग पढ़ रहे हैं अपना टेक्निकल मैथ्स वाला पोर्शन। तो टेक्निकल मैथ्स के अंदर बच्चे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये है कि छः एक्स स्क्वायर, छः एक्स स्क्वायर, जल्दी जल्दी आप लोगों को आंसर करना है। Six x square minus thirteen x plus five के गुणनखंड है, minus thirteen x plus five के गुणनखंड है। ए बी सी या डी, जल्दी से बताएंगे सभी लोग, ए बी सी या डी। ठीक, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए सभी लोग, ठीक है, बताइए जल्दी से सभी लोग, जल्दी से बताएंगे ए बी सी या डी। आपसे पूछा जा रहा है six x square minus thirteen x plus five के गुणनखंड होंगे। ठीक, काफी सारे बच्चों के आंसर चैट सेक्शन के अंदर आने लगे हैं। देखिए आप लोगों के पास में जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आपको सोल्व नहीं करना है एग्जाम के अंदर, सिर्फ ऑप्शन से देखना है। बच्चे आप लोगों को एक चीज बताई गई है, क्या चीज बताई गई है कि सर जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे इस वाले को इसके साथ में, बस ये देखना है कि सर यहां पर मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच को प्लस के पांच को माइनस के एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सर माइनस के पांच आएगा, जबकि हमारे पास में प्लस का पांच होना चाहिए। सर ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। सर यहां पर मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस के पांच आएगा, माइनस के एक को माइनस के पांच के साथ मल्टीप्लाई करोगे प्लस के पांच आएगा, ठीक है। माइनस के एक को माइनस के तीन के साथ मल्टीप्लाई करोगे प्लस का तीन आएगा, और माइनस के पांच को माइनस के एक के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का पांच आएगा। अब हमें प्लस का पांच चाहिए, यानी कि या तो हमारा ऑप्शन ए होगा या फिर हमारा ऑप्शन सी होगा, यानी कि ना तो बी होगा ना डी होगा। अब बस हमें ये चेक और करना है बच्चे कि यहाँ पर कितना बन रहा है, थर्टीन एक्स। मल्टीप्लाई करोगे दो एक्स को एक एक्स के साथ में तो बच्चे माइनस का कितना आ गया सर, दो एक्स आ गया। अब आपने माइनस के पांच को मल्टीप्लाई किया इसके साथ में तो माइनस का कितना आ गया, पांच या पंद्रह एक्स, तो बनेगा माइनस के सत्रह एक्स, यानी कि ये भी आपका ऑप्शन नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा। हमेशा याद रखना इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को ऑप्शन से ही करने हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, आपका सही आंसर होगा। ठीक, पता लग गया रीजन क्या है। रीजन बच्चे हमारे पास में ये है कि आप इनको मल्टीप्लाई करके देखोगे, सबसे पहले तो आप प्लस पांच देखना, यानी कि दो ऑप्शन तो आप लोग ऐसे ही हटा लोगे, अपना ये वाला और ये वाला, ठीक है। ए और सी में से चेक करना है कौन सा सही होगा, तो सी आपका आंसर सही होगा। ठीक, हाँ बच्चे बी वालों को सुधरना होगा, लास्ट चीजें चल रही हैं, मेहनत कीजिए अच्छे से। देखिए साठ व्यक्तियों के एक समूह में साठ व्यक्ति टोटल है हमारे पास में, कुल व्यक्ति कितने बच्चे, कुल व्यक्ति हमारे पास में साठ है। कुल व्यक्ति कितने हमारे पास में, कुल व्यक्ति हमारे पास में साठ है। तो साठ व्यक्तियों के एक समूह में सत्ताईस व्यक्ति चाय पीना पसंद करते हैं। जो सत्ताईस व्यक्ति है वो चाय पीना पसंद करते हैं, यानी कि आपने लिखा जो चाय पीना पसंद करते हैं वो हमारे पास में सत्ताईस व्यक्ति हैं, ठीक है। बयालीस व्यक्ति कॉफी पीना पसंद करते हैं, जो कॉफी पीना पसंद करते हैं वो कितने लोग हैं हमारे पास में, वो बयालीस लोग हैं, ठीक है, वो बयालीस व्यक्ति हैं। तथा प्रत्येक व्यक्ति दोनों में से कम से कम एक पेय पदार्थ पीना पसंद करता है, यानी कि व्यक्ति जितने भी लोग हैं वो या तो चाय पिएंगे या कॉफी पिएंगे या दोनों चीज पिएंगे, क्योंकि कम से कम लिखा है प्रत्येक व्यक्ति दोनों में से कम से कम एक पेय पदार्थ पीना पसंद करता है। तदनुसार बताना है कितने व्यक्ति चाय तथा कॉफी दोनों पीना पसंद करते हैं। जल्दी बताइए आंसर कितना होगा कि कितने व्यक्ति ऐसे हैं जो चाय और कॉफी दोनों चीजों को पीना पसंद करते हैं, बताइए जल्दी से। ऐसा भी हो सकता है कि आपका ऑप्शन आंसर में ना हो, क्योंकि अभी अविनाश सर ने आपको बताया था कि टाइपिस्ट की थोड़ी तबीयत सही नहीं है, तो हो सकता है। वेरी गुड, गोलू लोधिया के सबसे पहले आंसर आया है, एक बच्चे ने क्लास ज्वाइन किया है गोलू लोधिया के नाम से, आ, गोलू लोधा के नाम से nine, very good. Cricket boy के नाम से भी नाइन, ठीक है। यानी कि अब आप समझ चुके हो कि सर इसका आंसर कितना आने वाला है, नाइन। देखिए आप लोगों को एक चीज समझाई गई थी, आप लोग इसको वीन डायग्राम की हेल्प से करना। देखिए यहां पर आपने लिखा चाय पीने वाले लोग हैं, यहां पर कौन है, कॉफी पीने वाले लोग हैं, और बीच में वो लोग हैं जो चाय और कॉफी दोनों पीना पसंद करते हैं। मान लीजिए वो एक्स लोग हैं जो चाय और कॉफी दोनों पीते हैं। तो बच्चे चाय पीने वाले लोग कितने, सत्ताईस, सत्ताईस में से एक्स पहले आ चुके हैं, तो बच्चे कितना आ गया, सत्ताईस माइनस एक्स। कॉफी पीने वाले लोग कितने, बयालीस, बयालीस में से एक्स पहले आ गए हैं, तो यहाँ पर कितना आ गया, बयालीस माइनस एक्स। और इन तीनों का योग कितना है हमारे पास में, साठ है, क्योंकि टोटल व्यक्ति सात हैं। तो बच्चे आपने इन तीनों को जोड़ा, जब तीनों को जोड़ोगे सत्ताईस minus x plus x plus बयालीस माइनस एक्स, और ये सब कुछ जोड़कर कितना आएगा, साठ के बराबर आएगा। तो बच्चे एक एक्स से तो एक एक्स कट गया, यानी कि सत्ताईस प्लस बयालीस कितना हो गया सर, सात और दो नौ, चार और दो छः, माइनस के एक्स बराबर साठ, और बच्चे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, नौ, यानी कि एक्स की वैल्यू नौ है। जो लोग चाय और कॉफी दोनों पीना पसंद करते हैं वो कितने हमारे पास में, नौ लोग हैं। ठीक, चलिए तो आंसर कितना आ गया सर, आंसर आ गया हमारे पास में नौ। ठीक है, जो कि सही आंसर था। आप लोग को पहले भी हिंट कर दिया गया है कि कुछ ऑप्शंस हो सकता है कि मिस्टेक हो या फिर आपको ना मिले। ठीक, चलिए देखिए next question, question number third, एक अच्छा क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है यदि ए की power n plus one plus B की power n plus one upon A की पावर एन प्लस बी की पावर एन, क्या चीज है, ए और बी के मध्य समांतर माध्य है, यानी कि हमारे पास में दो नंबर है ए और बी, ए और बी, और ये जो संख्या लिखी हुई है ये ए और बी के बीच का क्या है बच्चे, समांतर माध्य है। आप लोग जानते हो अगर दो नंबर है और उन दोनों नंबर के बीच का समांतर माध्य निकालोगे तो कैसे निकालोगे कि sir A plus B by two, समांतर माध्य कितना आएगा, A plus B by two. तो ये value A plus B by two कब आएगी, आपको बताना है एन की वैल्यू कितना लेने पर ये A plus B by two आएगी। एन की वैल्यू ऑप्शन से रख के देखो, अगर आपने एन की वैल्यू जीरो ली बच्चे, अगर एन की वैल्यू जीरो ली तो जीरो प्लस एक कितना हो गया, एक, यानी कि ये आ गया ए प्लस, अगर एन की वैल्यू जीरो ली तो जीरो प्लस वन कितना आ गया, वन, यानी कि बी अपॉन एन की वैल्यू जीरो लेने पर ए की पावर जीरो कितना होता है, एक, प्लस बी की पावर जीरो कितना होता है, एक, और एक प्लस एक कितना हो गया, दो, यानी कि कितना आ गया A plus B by two. यदि आपने एन को कितना लिया था, एन को जीरो लिया था, ठीक है, यदि आपने क्या किया था बच्चे, एन को जीरो लिया था, तो आपका आंसर कितना आ गया हमारे पास में, सर एन की वैल्यू जीरो लेने पर हमारा आंसर सेटिस्फाई हो रहा है, तो ए ऑप्शन हमारा आंसर होगा कि ए की power n plus one plus B की power n plus one upon A की पावर एन प्लस बी की पावर एन में अगर हम लोग एन की वैल्यू को जीरो लेंगे तो हमारा आंसर क्या बनेगा, सही बनेगा। ठीक, चलिए next question, question number four पूछा जा रहा है कि लोग, एक अच्छा क्वेश्चन है, लोगैरिथमिक के सारे कंसेप्ट्स क्लियर होंगे काफ़ी सारे बच्चों को, क्योंकि हर चीज़ के अंदर हमने पढ़ा है लोग। तो लोग सिक्सटीन रूट टू जिसका बेस है आठ बराबर एक्स है, तो आपसे एक्स की वैल्यू पूछी जा रही है और इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को समझाया गया है। ठीक, आप लोगों को क्या चीज़ समझाई गई है कि बच्चे इस वाले नंबर को, आर्ग्यूमेंट को तो नीचे उतारना, सिक्सटीन रूट टू बराबर कितना आएगा एट की पावर एक्स, कितना आएगा एट की पावर एक्स। तो बच्चे बनेगा दो की पावर चार इंटू दो की पावर, बच्चे रूट दो का मतलब कितनी होती है पावर एक बटे दो। याद कर लेना आप सभी लोग कि रूट दो यानी कि सर रूट का मतलब होता है पावर एक बटे दो। अगर लिखा है रूट पांच तो इसका मतलब क्या है पांच की पावर एक बटे दो। रूट का मतलब याद रखना पावर कितनी होती है एक बटे दो। ठीक, तो बच्चे कितना आ गया एट कितना होता है टू की पावर थ्री और इसकी पावर कितनी है एक्स। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ध्यान से देखना सभी लोग, टू की पावर कितना आ गया सर चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो, और ये वैल्यू किसके बराबर है दो की पावर तीन एक्स, यानी कि तीन एक्स की जो वैल्यू है हमारे पास में कंपेयर करने पर, तुलना करने पर तीन एक्स का मान कितना आ गया नौ बटे दो, और बच्चे तीन से कट गया तीन बार में, एक्स का मान कितना आ गया हमारे पास में तीन बटे दो, तो एक्स का मान कितना आ गया तीन बटे दो। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। ठीक है, बी वाले सुधर जाओ, ठीक, डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, अच्छी तरह से फैटी हुई बावन ताश की गड्डी में से दो ताश दो ताश निकाले जाते हैं, दोनों के इक्का होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यानी कि हमारे पास में एक गड्डी थी जिसके अंदर बावन ताश थे, उसमें से आपने कितने ताश निकाले दो। बच्चे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमने ताश कितने निकाले हैं, अंडरलाइन कर लेना कि सर हमने निकाले इसमें से दो ताश, कितने ताश निकाले दो। और आपको क्लासरूम के अंदर बहुत अच्छे से समझाया गया है, क्या चीज समझाई गई है कि सर एक ताश के अलावा या फिर एक बॉल के अलावा जब भी हमारे नंबर ज्यादा होंगे दो तीन चार पाँच छः, उस केस के अंदर हम लोग क्रमचय संचय का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन से अपना आंसर निकालेंगे। तो बच्चे हमने दो ताश निकाले हैं, दोनों ताश के इक्का होने की, यानी कि दोनों ताश एस के हों, जिनको इंग्लिश नहीं समझ में आती है, सॉरी हिंदी नहीं समझ में आती है, लिख लेना कि एस की बात की जा रही है कि दोनों ताश इक्के यानी कि एस के हों, तो इस चीज की प्रायिकता कितनी होगी। देखिए आपने कहा सर हमारे पास में टोटल ताश कितने बावन, तो बच्चे बावन ताश में से आपने दो ताश निकाले, यानी कि टोटल नंबर ऑफ कितने हो गए हमारे पास में सैंपल स्पेस बावन सी टू। अब इक्के कितने होते हैं चार, तो बच्चे आपने ऊपर कितना लिखा फोर सी टू, यानी कि चार में से दोनों ताश इक्के के हमें चाहिए। ठीक, यानी कि बावन में से दो ताश बाहर निकाले गए हैं, लेकिन पर दोनों ताश हमें किसके चाहिए? इक्के के चाहिए। तो आप लोग लिख लेना, इक्का यानी कि एस कितने होते हैं हमारे पास में? चार होते हैं। तो उन चारों में से कोई भी दो कार्ड बाहर आ जाए, ठीक। सोल्व करने के लिए ट्रिक आपको बताई गई थी क्लासरूम के अंदर, प्रैक्टिस सेट के अंदर भी, कि सर यहाँ पर भी नीचे दो है, यहाँ पर भी नीचे दो है, तो ये सर कटेगा, कैंसिल आउट होगा। सिर्फ हमारे पास में कितना बचेगा? फोर इंटू थ्री, ऊपर कितना आ गया? फोर इंटू थ्री, और नीचे कितना आ गया? बावन इंटू इक्यावन। जब आप इसको सोल्व करोगे बच्चे, कीजिए सोल्व, तीन से काटा इसको कितना आ गया? सत्रह, और आपने इसको चार से काटा ये कितना आ गया हमारे पास में? तेरह, यानी कि एक बटे नीचे कितना आ जाएगा? तेरह सत्ते इक्यानवे का एक नौ, और तेरह कम तेरह और नौ बाईस, कितना आ गया हमारे पास में? एक बटा दो सौ इक्कीस, एक बटा दो सौ इक्कीस, ठीक। चलिए वेरी गुड। हमें याद ये रखना है कि एक ताश के अलावा अगर हम दो तीन चार पाँच छह ताश निकालेंगे तो हमें क्रमचय संचय का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, आ, आपको रेखिक समीकरण के युग्म दिए गए हैं बच्चे। एक रेखिक समीकरण तो ये है टू एक्स माइनस के तीन वाई बराबर तीन, और दूसरा क्या है हमारे पास में छः एक्स माइनस के नौ वाई बराबर बारह। पूछा जा रहा है कि बताइए इसके कितने हल होंगे। आपको हल की कंडीशन याद कराई गई थी, बताई गई थी कि आप A one upon A two क्या निकालना है आपको, कि sir A one upon A two अगर देखा जाए तो बच्चे A one upon A two कितना हो गया सर? एक बटा तीन हो गया। अगर हम लोग B one upon B two निकालें, अगर हम लोग क्या निकालें sir B one upon B two, तो ये कितना हो गया सर? माइनस के तीन बटे माइनस के नौ, यानी कि सर ये भी एक बटा तीन हो गया। और अगर हम लोग C one upon C two निकालें तो बच्चे C one upon C two कितना हो गया हमारे पास में सर? तीन बटे बारह, यानी कि एक बटे चार हो गया। तो हमारा A one upon A two equals है B one upon B two के, बट not equals to है C one upon C two के। तो जब ये वाली कंडीशन बनती है कि A one upon A two equals to B one upon B two not equals to C one upon C two, तो आप कहोगे कि सर ये क्या हो गया हमारे पास में कि इस केस में कोई भी हल नहीं होगा, कोई भी हल नहीं होगा। याद रखना है आप सभी को कि सर जब ये वाली कंडीशन आती है तो दोनों लाइनें समांतर होती हैं, यानी कि वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट यानी कि प्रतिच्छेद नहीं करती, तो हम लोग कह सकते हैं कि कोई हल नहीं होगा। तो यहाँ पर होगा कोई नहीं, यानी कि कोई भी हल नहीं, कोई भी हल नहीं, यानी कि इसका एक भी हल नहीं होगा। लाइन कैसी होंगी? समांतर होंगी, एक दूसरे को कभी भी कट नहीं करेंगी, ठीक। चलिए नेक्स्ट। हाँ बच्चे कोई हल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी एक भी हल नहीं है। एक 25 मीटर लंबी सीढ़ी, देखो यहाँ पर थोड़ा सा मिसिंग है, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि टाइपिस्ट की थोड़ी तबीयत सही नहीं है। देखिए एक 25 मीटर लंबी सीढ़ी लिख लेना यहाँ पर, क्या लिख लेना, एक 25 मीटर लंबी सीढ़ी, ठीक है। क्या है बच्चे? सीढ़ी है, दीवार से टिकी है, यानी कि एक हमारे पास में दीवार है, ध्यान से देखना, सर कैसे देखें ध्यान से, देखिए एक सेकंड सिर्फ, ये हमारे पास में एक दीवार है, ठीक बच्चे, क्या हमारे पास में एक दीवार है, एक 25 सेंटीमीटर लंबी सीढ़ी है, तो आपने सीढ़ी बना ली, ये रही, ठीक है बच्चे, क्या बना ली आपने, सीढ़ी बना ली, सीढ़ी हमारे पास में ये रही, ठीक, ये रही। और ये सीढ़ी कितनी हमारे पास है, 25 सेंटीमीटर लंबी है, लिख लो, ये सीढ़ी कितनी है, 25 सेंटीमीटर लंब, सॉरी 25 मीटर लंबी है, 25 मीटर लंबी सीढ़ी है, ठीक। एक 25 मीटर लंबी सीढ़ी दीवार से टिकी है, दीवार जमीन से लंबवत है, यानी कि जो दीवार है वो लंबी जमीन के साथ में कैसी है बच्चे, लंबवत है, ठीक है, यानी कि दीवार और जमीन जो है वो एक दूसरे के साथ में 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं। आगे लिखा हुआ है कि सीढ़ी का निचला सिरा जमीन पर दीवार के आधार से 7 मीटर की दूरी पर है, यानी कि ये जो सिरा है ये 7 मीटर की दूरी पर है। कितने मीटर की दूरी पर है, 7 मीटर की दूरी पर है। यदि सीढ़ी का शीर्ष सिरा दीवार पर 4 मीटर नीचे खिसकता है, यानी कि अगर सीढ़ी खिसक कर यहां पर आ गई, ध्यान से देखना कि बच्चे सीढ़ी जो है वो खिसक कर कहां पर आ गई, 4 सेंटीमीटर नीचे खिसक गई, 4 सेंटीमीटर नीचे खिसक गई, तो सीढ़ी कुछ इस तरीके से हो गई। भाई ये कितना नीचे खिसक गई है, ये चार मीटर सॉरी चार मीटर नीचे खिसक गई है, ठीक। तो सीढ़ी का निचला सिरा कितना खिसकेगा बताओ, ये हिस्सा कितना खिसकेगा बताइए, ये हिस्सा कितना खिसकेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। यानी कि सिर्फ ये व्हाइट वाली डिस्टेंस आपसे पूछी जा रही है कितनी होगी, ठीक। बच्चे आपको सिर्फ करना कुछ नहीं है, आपको सिर्फ इतना याद होगा कि सर आपने ट्रिपलेट याद किए होंगे जरूर, राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि समकोण त्रिभुज में उसकी भुजाएं जो होती हैं कितनी कितनी होती हैं सर, एक तो ट्रिपलेट याद कर लो 3 4 5 का होता है सर, 7 24 25 का होता है। ये ट्रिपलेट का मतलब है कि ये भुजाएं बनेंगी, जैसे कि ये 25 है, ये 7 है, तो बच्चे टोटल कितनी रही होगी हमारे पास में, टोटल 24 रही होगी स्टार्टिंग में, ठीक है। अब जब स्टार्टिंग में 24 रही होगी तो 4 नीचे खिसक गई, तो बच्चे कितना बचा हमारे पास में, 20 बचा। कितना बचा, 20। ये कितनी है सीढ़ी, सीढ़ी की लंबाई नहीं बदली, सीढ़ी आज भी 25 मीटर लंबी है। कितनी है, 25 मीटर लंबी है। तो बच्चे 20 है, ये 25 है, तो ये कितना बन गया होगा हमारे पास में, टोटल 15 बन गया होगा नीचे का। टोटल कितना बन गया होगा, 15। 8 पहले से, सॉरी 7 पहले से थी, तो ये 8 मीटर आगे को खिसक गई होगी। कितना खिसक गई होगी, 8 मीटर आगे को खिसक गई होगी, ठीक है। कितना मीटर खिसकी होगी, 8 मीटर, ये आपको याद रखना है, ठीक। अब आपको यहां पर अगर एक ऑप्शन 4 मीटर का होता, याद रखना, अगर एक ऑप्शन 4 मीटर का होता तो ज्यादातर बच्चे ये सोचते हैं कि सर यहां से 4 मीटर नीचे खिसकी है तो इधर भी 4 मीटर खिसकी होगी। ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर 4 मीटर नीचे खिसकी है तो 4 मीटर आगे खिसके, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं होगा, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट देखिए बच्चे, अगर नेक्स्ट की बात करें कि यदि ट्रायंगल एबीसी, एक त्रिभुज है एबीसी जो कि बी पर समकोण है, तो एक त्रिभुज बना लो समकोण वाला। देखिए एक त्रिभुज है जो कि बी पर क्या है बच्चे, समकोण है। एक अच्छा क्वेश्चन है, ये रहा, ठीक बच्चे, आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। ये समकोण त्रिभुज है और ये कहां पर समकोण त्रिभुज है, ये बच्चे बी पर समकोण त्रिभुज है। तो बच्चे इसके नाम लिखो ए, ए बी सी। बी पर कितना है ये समकोण है, बी पर कितना है समकोण, यानी कि 90 डिग्री का है। अब देखो क्या क्या लिखा है, एम और एन भुजाओं ए बी और बी सी के क्रम से मध्य बिंदु है, यानी कि जो ए बी भुजा है इसका मध्य बिंदु कितना है बच्चे, इसका मध्य बिंदु है एम, यहां पर एक बिंदु है एम, यानी कि ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के बराबर है, ठीक। यहां पर एक बिंदु है एम, हमने बिंदु बना दिया, ये रहा एक बिंदु है एम, और इसका मतलब यह है कि ये मध्य बिंदु है कि ऊपर वाला हिस्सा नीचे वाले हिस्से के बराबर है। और यहां पर एक बिंदु है एन, यहां पर एक बिंदु है एन, इसका मतलब है कि ये वाला हिस्सा इसके बराबर है, ठीक। लिखा हुआ है, बताइए कि चार A N square plus four, sorry four A N square plus C M square किसके बराबर होगा। यानी कि अब आपको करना क्या है, अब आपने इनको आपस में कुछ इस तरीके से जोड़ दिया है, ठीक है। क्या कर दिया है आपने, इनको आपस में कुछ इस तरीके से जोड़ दिया है। जोड़ देते हैं इनको, ये जोड़ दिया और बच्चे एक आपने ये जोड़ दिया, ठीक। पूछा जा रहा है आपसे, आप लोग एक चीज अच्छे से समझ सकते हो, क्या चीज समझ सकते हो कि सर पाइथागोरस थ्योरम का क्वेश्चन है। किसका थ्योरम, किसका क्वेश्चन है, पाइथागोरस थ्योरम का। अगर हम त्रिभुज देखें छोटा सा, भाई A B square plus B C square बराबर ए सी स्क्वायर, ये आपको समझ में आ रहा होगा कि सर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर मिलकर के हमारे पास में ए सी का स्क्वायर आएगा। क्यों? क्योंकि समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस थ्योरम लगती है, ठीक है। क्या लगती है? पाइथागोरस थ्योरम लगती है। अगर हम लोग नेक्स्ट एक चीज और देखें तो बच्चे आपसे जो चीज पूछी जा रही है ए एन स्क्वायर, तो बच्चे ए एन स्क्वायर को देखोगे तो आप लोग देखिए त्रिभुज ए बी एन को, अगर आप त्रिभुज ए बी एन को देखोगे तो जो ए एन का स्क्वायर होगा, याद रखना ए एन का स्क्वायर क्या होगा, ए बी का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर, ठीक। अगर आप इसी तरीके से, अगर आप इसी तरीके से कौन से त्रिभुज को देखोगे, अगर आप त्रिभुज को देखोगे एम बी सी को, अगर आप एम बी सी त्रिभुज को देखोगे तो पाइथागोरस थ्योरम से जो सी एम का स्क्वायर होगा बच्चे वो कितना होगा, बी एम का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। और जब आप इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दोगे, ध्यान से देखना, जब आप इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दोगे, इक्वेशन नंबर वन और ये इक्वेशन नंबर टू, बच्चे जोड़ने पे मिलेगा A N square, A N square plus C M square बराबर, बच्चे वहां पर देखो ए बी का स्क्वायर ये रहा और बी सी का स्क्वायर ये रहा, जोड़कर कितना आ गया ए सी का स्क्वायर प्लस, अब आप देखो बी एन को कितना लिख सकते हो, आप लोग बी एन को लिख सकते हो बी सी बाई टू का स्क्वायर, यानी कि बी सी का स्क्वायर अपॉन फोर प्लस अब आप ये देखो बी एम को कितना लिख सकते हो बच्चे, बी एम को आप लिख सकते हो ए बी का square by four, A B का square by four. By four क्यों? क्योंकि आप कह रहे हो कि सर जो ए एम है वो एम बी के बराबर है, ठीक है, अगर ये बराबर है तो आप इसे लिख सकते हो ए बी बटा दो, कितना लिख सकते हो ए बी बटा दो। तो बच्चे एम बी का जो स्क्वायर होगा वो ए बी बटा दो का स्क्वायर होगा, यानी कि ए बी का स्क्वायर बटे चार होगा। अब जब आप इसको जोड़ोगे तो बच्चे यहाँ पर जो चार नीचे वो यहाँ जाएगा और चार और एक कितना हो जाएगा पांच, यानी कि यहां पर आएगा चार ए एन का स्क्वायर प्लस सी एम का स्क्वायर बराबर पांच हमारे पास में ए सी का स्क्वायर। आंसर तो कितना आ गया फाइव ए सी का स्क्वायर। सामने सॉल्यूशन सभी के लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको याद क्या रखना है, अब आपको यह भी समझ लो बच्चे याद क्या रखना है, क्योंकि हर क्वेश्चन आपको याद करने के लिए बताया जाता है। देखिए आपको याद ये रखना है कि ये हमारे पास में एक समकोण त्रिभुज है ए, ये क्या है हमारे पास में एक समकोण त्रिभुज है ए बी सी। बच्चे यहां पर इसका मध्य बिंदु है, ये इसका मध्य बिंदु है, ठीक है, और ये इसका मध्य बिंदु है, ठीक है। अब आपने क्या करा, इसको तो यहां मिलाया और आपने इसको यहां मिलाया, तो बच्चे आपके पास में कुछ पॉइंट बन गए। कौन कौन से पॉइंट बन गए, मान लो ये P बन गया और ये Q बन गया। तो हमेशा याद रखना है फोर टाइम्स, याद ये रखना है बच्चे, बिल्कुल याद रखना है। क्या याद रखना है, बिल्कुल अच्छे से याद रखना है कि फोर टाइम्स ऑफ किसका बच्चे, सीपी का स्क्वायर प्लस ए क्यू का स्क्वायर, सी क्यू का स्क्वायर प्लस ए पी का स्क्वायर, यानी कि जो छोटे छोटे डायगोनल बने ये वाले सीपी और ए क्यू का स्क्वायर किसके बराबर होगा बच्चे, फाइव टाइम्स ऑफ ए सी का स्क्वायर, यानी कि पांच टाइम ऑफ बड़ा वाला विकर्ण यानी कि ए सी का स्क्वायर। ये आपको याद होना चाहिए। और ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको ये मध्य बिंदु लिखे मिले, ऐसा भी लिखा मिल सकता है कि जो सीपी है और जो हमारे पास में ए क्यू है ये दोनों माध्यिकाएं यानी कि मीडियन है। ऐसा भी लिखा मिल सकता है कि ये मीडियन यानी कि माध्यिकाएं हैं। कैसी है, माध्यिकाएं हैं, ये त्रिभुज की माध्यिकाएं हैं, ठीक है, क्योंकि मीडियन माध्यिकाएं भी मिड पॉइंट पर ही कट करती हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट की बात करें साइन स्क्वायर एक्स का कोस स्क्वायर एक्स के सापेक्ष अवकलज क्या है, ठीक। आपसे पूछा जा रहा है कि आपसे <clears throat> चलिए देखिए साइन स्क्वायर एक्स का कोस स्क्वायर एक्स के सापेक्ष अवकलज क्या है। तो बच्चे आपको क्लासरूम के अंदर भी बताया, प्रैक्टिस सेट के अंदर भी, कि जिसका भी पूछा जा रहा है सर साइन स्क्वायर एक्स का पूछा जा रहा है तो आप इसको डिफ्रेंशिएट करो अपॉन किसके सापेक्ष पूछा जा रहा है, कोस स्क्वायर एक्स के सापेक्ष पूछा जा रहा है, तो नीचे कोस स्क्वायर एक्स को, नीचे कोस स्क्वायर एक्स को डिफ्रेंशिएट कर दो, बस इतना करना है। ये कोमा नहीं है, क्लासरूम में और प्रैक्टिस सेट के अंदर बताया गया है, ये कोमा नहीं है, ये डिफ्रेंशिएशन का चिन्ह है कि आपको साइन स्क्वायर एक्स का सापेक्ष, साइन स्क्वायर एक्स को डिफ्रेंशिएट करना है कोस स्क्वायर एक्स के सापेक्ष, यानी कि इसके रिस्पेक्ट में। तो बच्चे जिसके रिस्पेक्ट में करना है वो नीचे और जिसको करना है वो ऊपर डिफ्रेंशिएट होगा। तो बच्चे साइन स्क्वायर एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, two sine x into cos x. कैसे पता कि सर पहले तो पावर को डिफ्रेंशिएट किया बच्चे टू साइन एक्स हो गया, और फिर साइन को डिफ्रेंशिएट किया तो कोस एक्स हो गया। इसी तरीके से नीचे कितना आएगा सर, कोस स्क्वायर एक्स, पहले तो हमने इसको किया तो टू कोस एक्स हो गया, टू कोस एक्स, और बच्चे कोस एक्स का कितना हो गया, माइनस के साइन एक्स हो गया, माइनस के साइन एक्स। सोल्व करने पर ऊपर नीचे सब कुछ सेम है, सिर्फ एक माइनस का निशान है, तो बच्चे आंसर कितना आ गया, माइनस का एक आ गया। कट जाएगा सब कुछ, एक आएगा, नीचे माइनस है तो माइनस के एक आएगा, ठीक है, कितना आ गया, माइनस का एक, क्योंकि सर सब कुछ बराबर लिखा है तो कट जाएगा, बस कट कर एक आएगा, नीचे माइनस का निशान है इस वजह से एक बच जाएगा, ठीक। चलिए हाँ बच्चे समझाया था, सारी चीजें कराई हुई हैं कहीं ना कहीं क्लासरूम में, प्रैक्टिस सेट में, गागर में, सागर में। देखिए एक पासे को दस बार उछाला जाता है, एक डाइस आपके पास में, उसको आपने दस बार उछाला यानी कि दस बार फेंका है। फिर आगे लिखा जाता है और निम्न परिणाम प्राप्त होते हैं, ये कुछ डाटा लिखा गया है, ठीक है। पूछा गया जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इनका बहुलक यानी कि मोड क्या होगा। आप लोग मोड जानते हो, मोड वो चीज होती है जो सबसे ज्यादा बार आती है, मोड वो चीज होती है जो सबसे ज्यादा बार आती है। तो बच्चे सबसे ज्यादा कौन दिखाई दे रहा है आपको, एक दिखाई दे रहा है जो सबसे ज्यादा बार आया है। तो बच्चे इसका बहुलक यानी कि मोड कितना हो गया हमारे पास में, एक हो गया, क्योंकि चार बार आया है, दो बच्चे दो ही बार आया है, चार भी दो बार आया है, बाकी पांच और छह एक एक बार आए, यानी कि एक सबसे ज्यादा बार आया है, तो इसका बहुलक यानी कि मोड कितना हो गया, एक हो गया, ठीक। नेक्स्ट देखिए, निम्न बारंबारता बटन पर विचार कीजिए। यहां पर लिखा है एक नंबर है एक्स, यानी कि एक कितनी बार आया है बच्चे, चार बार आया है, दो कितनी बार आया है, छह बार आया है, तीन कितनी बार आया है, नौ बार आया है, और पांच कितनी बार आया है, सात बार आया है। अब बताओ इसकी माध्यिका यानी कि मीडियन क्या होगी। अब बताइए किसकी माध्यिका यानी कि मीडियन क्या होगी। चलो ये क्वेश्चन आप लोग बताएंगे जल्दी से, ठीक है, बताइए जल्दी से। <clears throat> चलिए बच्चे जल्दी से बताओ इसका आंसर कितना आएगा। अरे ये मत डिसाइड करो कि क्वेश्चन पेपर में आएगा नहीं आएगा, हमें कंसेप्ट सीखना है, ठीक है। कंसेप्ट सीखने पर ध्यान देना चाहिए हमें, ये नहीं देखना चाहिए कि क्वेश्चन पेपर में आएगा कि नहीं आएगा। चलिए देखिए, अब आप इसको ऐसे देखोगे कि सर टोटल कितना, एक चार बार आया है। देखो अगर आप इसको लिखने लगोगे ना तो आप ऐसे लिखोगे सर एक चार बार आया है, एक दो तीन चार, उसके बाद में सर दो छह बार आया है, एक दो तीन, चार, पाँच, छः, उसके बाद में तीन नौ बार आया है। कितनी बार आया है? तीन नौ बार। तो इस तरीके से एक डाटा लिखा हुआ है। पूछा गया है माध्यिका मीडियन बताओ। आप लोग जानते हो सर मीडियन क्या चीज होती है? मीडियन आपको बीच में मिलती है। मीडियन क्या मिलती है आप लोगों को? बीच में मिलती है, ठीक। तो बच्चे टोटल नंबर कितने हैं? पहले तो आप देखोगे टोटल नंबर कितने हैं सर, छह चार दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस और सात कितना हो गया हमारे पास में छब्बीस। सर टोटल नंबर है छब्बीस। अगर टोटल नंबर छब्बीस है तो बच्चे आपने बारह इधर छोड़े, बारह इधर छोड़े, चौबीस, और बीच में जो दो नंबर बचे आपने उनका मीन निकाला। क्या निकाला उनका आपने? मीन। यानी कि आप खुद बताओ, जब आपने शुरू से बारह नंबर को छोड़ा तो बच्चे छह चार दस और दो इसमें से छोड़ दिए, यानी कि आपके पास में बीच में कितना बचेगा? तीन और तीन ही बचेगा। और आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इसकी माध्यिका कितनी होगी, तो बच्चे माध्यिका कितनी होगी? तीन प्लस तीन बटे दो, यानी कि तीन ही होगी। कितनी होगी माध्यिका? तीन होगी, ठीक। यानी कि आपके पास में टोटल नंबर छब्बीस है। छब्बीस में से आपको बीच वाला नंबर चुनना है तो कैसे चुनोगे? आपको सर बीच वाला नंबर कोई सा है ही नहीं, बारह आगे से काटो, बारह पीछे से काटो, सर दो नंबर बचेंगे, कौन से बचेंगे? तीन ही बचेंगे। और आपने क्या करना है, उन दोनों का मीन निकाल देना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर इलेवन ट्वेल्व देखिए, जल्दी से बताइए कितना होगा। बच्चे सौरभ महाजन, ऐसा कभी नहीं होता कि आप हमें टेलीग्राम पर क्वेश्चन भेजो और आपको रिप्लाई ना मिले। या तो आपको वो लाइव क्लास में सॉल्यूशन मिल जाता है, ठीक है। ये आप चैट सेक्शन में पूछ सकते हो जिन बच्चों ने अभी तक की सारी क्लासेस ज्वाइन की है। जब हमने बैच में पढ़ाया है, बैच के अंदर भी कोई बच्चा ये नहीं कह सकता कि सर भेजा हुआ क्वेश्चन आपने नहीं कराया। टेलीग्राम पे जितने भी क्वेश्चन आते हैं सभी का सॉल्यूशन मिलता है, पर्सनली मिल जाए या फिर आपको यहाँ बोर्ड पर मिल जाए। आज तक कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो छुटा हो। अब आपके हमने दो क्वेश्चन छोड़े, एक बच्चे ने क्वेश्चन भेजा था कमीशन वाला, यानी कि वो टेक्निकल मैथ का क्वेश्चन नहीं, जीडी वाला बच्चा था, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो आपने कल डाला था कि सर टेक्स्ट बुक पे, एक बच्चे ने डाला था कि सर टेक्स्ट बुक पे हुआ है, आ, पेपर दिया था नहीं हुआ। बच्चे वो लेवल हमारा नहीं है, हमारे क्वेश्चन में एक लिमिटेड पैटर्न के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। ठीक बच्चे, कभी कभी नहीं मिलता, उसका वजह यही होता है कि वो वो क्या नहीं होता, वो बच्चे हमारे काम का नहीं होता। अब इंटीग्रेशन बहुत सारी होती है, इंटीग्रेशन का आपने क्वेश्चन डाला था जिसमें sine cube x cos square x करके कुछ इस तरीके क्वेश्चन था, आपको सॉल्यूशन चाहिए, सॉल्यूशन मिल जाएगा, बट शायद वो हमारे लेवल में नहीं होता, यानी कि हमारे एग्जाम में वो पूछा नहीं जाता। देखिए नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा क्या जा रहा है बच्चे, आपसे पूछा जा रहा है कि आप इसका इंटीग्रेशन बताइए कितना होगा। आप लोगों को एक चीज ध्यान में रखाई, एक चीज याद कराई गई थी, आप लोगों को याद होगा, क्या चीज याद होगी कि सर अगर आपसे पूछा जाए इंटीग्रेशन बता दो log x, log x dx का इंटीग्रेशन बताओ कितना होता है, तो बच्चे आप लोगों को अगर log x dx का इंटीग्रेशन याद है कितना होता है, देखिए इसका होता है sir x log x minus x plus c. याद करने के लिए बोला हुआ है सभी को, हर क्लास के अंदर, प्रैक्टिस सेट के अंदर, और जब आपको ऐप पे पढ़ाया गया सब में कराया है, ठीक है। तो याद करने के लिए बोला है, रट लो कि integral log x dx कितना होता है sir, x log x minus x plus c होता है। बच्चे उसी के जैसा क्वेश्चन है, हम आपको इसका सॉल्यूशन तो नहीं समझाएंगे क्योंकि सॉल्यूशन बाय पार्ट्स होता है, हमारे सिलेबस में वो टेक्निक नहीं है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जिस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है वो हमारे सिलेबस में नहीं है, बट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है लास्ट ईयर, तो लास्ट ईयर का मतलब है पहले कभी पूछा गया है। तो बस हम ये कहेंगे कि अगर ऐसा क्वेश्चन आपको मिलता है, कैसा क्वेश्चन कि sir integral log x dx का तो हमें पता है कि x log x minus x plus c होता है, अगर इसी के आगे एक x फालतू लग जाए, क्या हो जाए बच्चे, एक x फालतू लग जाए। देखो ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, सिर्फ इसके अंदर एक x फालतू लगा हुआ है। सर ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, इसके अंदर सिर्फ एक x फालतू लगा हुआ है, तो बच्चे आंसर भी ऊपर वाला लिख लो, x log x minus x plus c. इस एक x के फालतू आने की वजह से क्या हुआ है बच्चे, यहां पर तो मल्टीप्लाई कर लो x बाई टू से, और यहां पर मल्टीप्लाई कर लो x बाई फोर से, यहां पर मल्टीप्लाई कर लो x बाई फोर से। बस इतना चेंज आपको करना है, ठीक है, बस इतना चेंज आपको करना है, आपका आंसर आ जाएगा। अब बताओ आंसर कितना आ गया, आंसर ये आ गया sir x square log x by two minus x square by four plus c. आपको याद करने का तरीका भी बता दिया है कि इस x की वजह से यहाँ पर डिफरेंस आया x बाई टू का और यहाँ पर डिफरेंस आया x बाई फोर का, तो आंसर कितना आ गया ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हो गया हमारे पास में x square log x by two minus x square by four plus c. ठीक बच्चे, टी मानने वाले क्वेश्चन सौरभ महाजन, आपने पहले भी मैसेज किया था और हमने आपको पहले भी कहा था कि हमारे सिलेबस में इंटीग्रेशन है, लेकिन पर वो वाले इंटीग्रेशन है जिसको आप लोग डायरेक्ट सॉल्व कर सकें। टी मानने वाले यानी कि इलेवंथ की ट्वेल्थ की इंटीग्रेशन में नहीं करनी, इलेवंथ में तो है नहीं, बट ट्वेल्थ में इंटीग्रेशन, बट ट्वेल्थ वाली इंटीग्रेशन हमें नहीं करनी, बहुत लेवल है इंटीग्रेशन का, फिर हमें वही इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस करने जो कि हमारे एग्जाम में आने लायक हो। ठीक, अब यहां तक के क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। एक क्वेश्चन आप लोग के पास में ये रहा, एक क्वेश्चन हम आपको कराने, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछा जा रहा है आप लोगों से क्या, यदि y बराबर कि y बराबर x की पावर x है, y बराबर, हम लिख दे रहे हैं पूरा क्वेश्चन, यदि y बराबर x की पावर x है तो आपसे पूछा जा रहा है dy by D x बताओ कितना होगा, dy by D x बताइए कितना होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। ए ऑप्शन ये रहा कि सर वन प्लस log x होगा, बी ऑप्शन ये रहा कि सर x की पावर x ही रहेगा, सी ऑप्शन सॉरी x की पावर x ही रहेगा, सी ऑप्शन ये रहा कि सर x की पावर x को, x की पावर x को हम लोग वन प्लस log x से मल्टीप्लाई कर देंगे, या फिर सर डी ऑप्शन ये होगा कि इनमें से कोई नहीं, कुछ और इसका आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। बताओ जरा इसका आंसर कौन सा होगा, ए बी सी या डी, ए बी सी या डी।
ठीक है बच्चे, बिल्कुल बस क्लास को लीव कर रहे हैं, हम लास्ट क्वेश्चन ही करा रहे हैं। देखिए तो बच्चे यदि y बराबर x की पावर x है तो dy by D x कितना होगा? बच्चे अगर y बराबर x की पावर x है, आपको बताया गया है कि अगर वेरिएबल की पावर वेरिएबल है तो आपको log लेकर के सॉल्व करना होगा, और log लेने पर कितना बनेगा कि सर log y, ध्यान से सुन लो, log y बराबर x log x बनेगा। सर ये बनेगा one upon y d y by d x equals to, sir इसका तो एक हो गया into log x plus sir x को ऐसी रखा तो log x का कितना हो गया वन बाई एक्स, तो सर ये बन गया हमारे पास में log x plus one, और बच्चे y नीचे है तो इधर आके मल्टीप्लाई करेगा, और y का मतलब क्या है x की पावर x। तो बच्चे dy by D x आपको याद रखना है, x की power x one plus log x, याद कर लेना, रट्टा मार लेना, याद कर लेना, पेपर में मिलेगा तो डायरेक्ट करना है, सॉल्व नहीं करना कि सर अगर y बराबर x की पावर x है तो इसका dy by D x कितना होगा, x की power x one plus log x होगा। ठीक है, चलिए ठीक बच्चे, ठीक <clears throat> ठीक बच्चे, तो चलिए अब आपकी शायद बायोलॉजी की क्लास है, तो अब आप लोग बायोलॉजी की क्लास अटेंड कीजिए। बाकी ठीक बच्चे, ठीक, कमेंट्स हमने देख लिए, जो बच्चे का ग्रुप पे रिप्लाई नहीं आया था पर्सनली हम उसको आंसर डाल देंगे, ठीक है, आपको हिंट दे देंगे। ठीक, चलिए हमारी तरफ से बाय सभी को।